Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to Seek Study Smartly. हाँ जी, क्या हो गया? सर आ चुके हैं, आप भी आ जाओ जल्दी से जल्दी। सबका वेलकम कर रहा हूँ, जल्दी से जल्दी सब लोग आ जाएं, फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। आज की जो हमारी क्लास है पार्ट नंबर टू है, और एक बार मैसेज करके बता दें कि वॉइस आप बच्चों को आ रही है या नहीं आ रही है। ठीक है जी, वॉइस आ रही है सबको? चलो ठीक है जी, चलो ठीक है, एक बार मैं कनेक्शन कर लूं, इतने सब लोग आ जाओ। हेलो बरनाली जी, कैसे हो आप? अ, सिम नमस्ते सुधीर पाल जी। और सब कैसे हो जी? क्लासेज कल वाली देखी थी? कल वाली क्लास Communcation की मैंने डाल दी थी, तो एक बार सब लोग आकर के हाय हेलो बोल दो, फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो एक आध मिनट लेट हो जाता है, आज भी छोटी सी क्लास है, ज्यादा बड़ी क्लास नहीं लेंगे, क्योंकि आज मैंने एक टाइप पूरा आपको करवा देना है। छह टाइप, छह बेसिस होते हैं किसी भी Communcation के, तो एक बेसिस आज करवा देना, पांच कल करवाऊंगा। तो जल्दी से जल्दी आ जाओ, मैं देख लेता हूँ कोई बच्चा रह तो नहीं गया लिंक वाला, और उसके बाद क्लास को स्टार्ट करते हैं जी। ठीक है जी, कोई बच्चा किसी का जो रह गया हो लिंक के बिना, एक बार कमेंट करके सब लोग बता दें कि वॉइस क्लियर है ना आपको। उसके बाद सर आज से अच्छे से क्लास करना है। आप लोग आ गए क्या? चलो ठीक है, थोड़ा तो जागे हो आप, क्लियर है? हाँ जी, क्लास तो हमेशा अच्छे से करता हूँ मैं, तो अच्छे से करता हूँ अपनी ओर से, जितनी मेरे को नॉलेज है या जिस हिसाब से मैं पढ़ाता हूँ डीप जाके, और बाकी आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्लास अच्छे से करते हो या नहीं करते हो। ठीक है, और कल यार सब बच्चे बोल रहे थे फी के बारे में, तो उसका मैं बता दूंगा आप लोगों का आज इवनिंग तक कि paper 2 की फीस के लिए। तो आज पार्ट नंबर हमारा 2 है, जिसके अंदर टाइप स्टार्ट करेंगे। टाइप ऑफ Communication क्या होता है, Communication के क्या होंगे, आज टाइप से स्टार्ट करते हैं। तो आज भी बच्चे सिर्फ कम आए हैं, देख लो अपने वाले, कल एकदम से सारे आ चुके थे। चलो कोई बात नहीं, जिसका दिल करता है आ जाएगा।
ये अपना वही फंड है, जिसको लेनी है क्लासेस वो बता देना, ये नंबर उनको सेंड कर देना, ठीक है, ये नंबर उनको सेंड कर देना, बाकी देख लेंगे हम लोग क्या सिस्टम बनता है हमारा। देखो ये ब्रेन ट्रेसी एक बंदा था, ठीक है, जिन्होंने Communcation के बारे में अपनी लैंग्वेज में बताया था, अपने तरीके से बताया था। इसके बारे में पढ़ लेना, ये बहुत ही मतलब अच्छे मोटिवेटर हैं और साथ में ये सेल्समैन थे अपनी कंपनी में उस टाइम पर, पर इन्होंने बहुत कुछ किया अपनी लाइफ के अंदर, क्योंकि सेल्समैन के लिए तो आपको पता है ज्यादातर क्या होता है, Communcation ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो communication is a skill that you can learn, ठीक है। Communcation एक ऐसी स्किल है, ऐसा सिस्टम है Communcation जिसके द्वारा आप क्या कर सकते हो, नई चीजों को सीख सकते हो, नई स्किल को क्या कर सकते हो, गेन कर सकते हो, नई नई चीजों को Communcation से ऑब्जर्वेशन करके या कुछ भी किसी से पूछ के सीख सकते हो। It like reading, ठीक है, कौन बंदा करता है, ए बाइक, ठीक है, बाईसाइकिल या कोई भी बाइक लगा लो, ठीक है, और टाइपिंग, ठीक है। जिस तरीके से आप मान लो कोई भी रेडिंग पे जाते हो, ठीक है, चाहे वो कार की रेडिंग है, बाइक की है, सब कुछ सिस्टम है जो भी है, जिसके ऊपर आप करना चाहते हो, कुछ सीखना चाहते हो, ठीक है। जब बंदा बाईसाइकिल सीखता है या कोई साइकिल स्कूटर कुछ भी सीखता है, एक्टिवा सीखता है, तो कितना ध्यान लगाते हो आप, पूछते हो ना हर बात कि यार अगर मैं गिर गया ना तो मेरे दांत दूंत सारे टूट जाएंगे। तो वही बात यहाँ पर बोली जाती है कि भाई आप लोग ध्यान रखो इस चीज का, आप लोग जब भी Communcation करते हो तो वो ऐसी स्किल है कि आपको नई नई चीजें सिखाती है, नई नई चीजें। जिस तरीके से आप टाइपिंग करते टाइम देखते हो कि कोई अक्षर गलत ना हो जाए, जिस तरीके आप बाईसाइकिल चलाते टाइम, राइडिंग करते टाइम देखते हो कि भाई मेरे से कोई गलती ना हो जाए, खड्डे खुड्डे में ना लग जाए, तो उस टाइम पर जिस तरीके से देखते हो वैसा ही Communcation की एक स्किल है, इसको भी आप वैसे देखो, ठीक है, कि वो बोलते हैं ना कि बाइक पे जाते हो तो थोड़ी सी भी नजर हट जाएगी तो दुर्घटना घट जाएगी। तो वही बात यहाँ पर बताई है कि Communcation भी एक ऐसी स्किल है जिससे आप लर्न कर सकते हो। जो भी मैं बोलता हूं उसको अच्छे से सुनो, लिखो अपने तरीके से। अगर थोड़ा सा भी ध्यान आपका इधर उधर हुआ ना, वहां से आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। वही बात इन्होंने अपनी लैंग्वेज में बताई है। If you are willing to work at it, ठीक है, अगर आप इसके ऊपर वर्क करना चाहते हो, किसके ऊपर, Communcation के ऊपर, क्योंकि ये एक स्किल है। अगर आप अंदर से इच्छा है आपकी कि अगर आप कुछ करना चाहते हो तो भाई करना है तो ठीक है, you can rapidly improve the quality of every part of life. आप अगर इस चीज को बार-बार करोगे, प्रयास करोगे, सारी चीजों में प्रैक्टिस आती है यार, सारी चीजों में क्या आती है, प्रैक्टिस आती है। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो मतलब बार-बार करोगे किसी भी चीज को, बार-बार करने से हर चीज की क्वालिटी इंप्रूव होती है। और Communcation तो कल मैंने आपको पढ़ाया था, लाइफ Communcation के बिना जीरो है, ठीक है। Communcation करोगे तो सब कुछ है, नहीं तो भाई जीरो है। वही इन्होंने भी बात बताई है ब्रायन ट्रेसी ने। तो I hope समझ आ गई होगी इनकी Communcation की डेफिनेशन। आगे देखो, आगे मैं आपको बताता हूं कि Communcation का हमारा सिस्टम क्या है। देखो टाइप ऑफ Communication की बात करते हैं, सबके मन में एक बात आती है कि यार टाइप ऑफ Communication क्या होते हैं। टाइप ऑफ Communication में आज तक जो आपने सुना होगा रिटन, ओरल, ठीक है, लेकिन रिटन सुना होगा, और सुना होगा, विजुअल सुना होगा, ऑडियो वीडियो सुना होगा, ठीक है, ऑडियो विजुअल सुना होगा, या नो Communcation या नॉन वर्बल Communication. लेकिन हम जो करने वाले हैं आज, आज हम करने वाले हैं basis on the basis of way of जो आपके एक्सप्रेशंस होते हैं उनके बेसिस पर। कल करेंगे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, डायरेक्शनल फ्लो, ठीक है, किस तरीके से डायरेक्शन का फ्लो जाता है, वर्टिकल जाता है, अप टू डाउन जाता है, वो सारी चीजें इसके अंदर करेंगे, ठीक है। उसके बाद करते हैं on the basis of the number of participation. Number of participation कितने हैं आपके, वो चीजों के ऊपर करेंगे। तो चार टाइप के तो ये हो गए, इसके अंदर भी आगे जाकर के जैसे इसके अंदर छह टाइप बनते हैं, ठीक है, इसके अंदर कितने टाइप बनेंगे, दो बनेंगे, इसके अंदर जाकर चार टाइप बनेंगे। नंबर ऑफ पार्टिसिपेशन है, इसके अंदर अपने तरीके के टाइप बन जाएंगे आगे, ठीक है। On the basis of objective, on the basis of environment of the firm, on the basis of the modes of meditation, ठीक है, मीडिएशन, मीडिएशन या जो भी आपका मेडिटेशन होता है या उसको मेडिटेशन बोल देते हैं, जो भी, ठीक है। इसके ऊपर आपके मतलब सात तरीके के हो गए हैं ना, पहले कितने करवाए हैं, एक दो तीन चार, चार और ये तीन ये हो गए, सात तरीके के हैं। सात में से आज पहले वाला स्टार्ट करते हैं। अगर on the basis of way of expression देखा जाए तो इसको क्या बोला जाता है और क्या बोला जाता है इसको, अगर पता हो आपको कि on the basis of expression को क्या बोला जाएगा। और तो इसके अंदर कितने मेजर पार्ट होते हैं हमारे, सिक्स होते हैं। किसी को पता है, किसी ने पढ़ी है क्या केवीएस मदान सर की बुक? केवीएस मदान सर की बुक के अंदर भी इसको अलग से बताया हुआ है, तो वो पढ़ी है किसी बंदे ने बुक? कुछ तो तैयारी की होगी ना, आप बोलते रहते हो कि सर हमें भी तैयारी कर रखी है, हमें, हमने भी कुछ ना कुछ पढ़ा हुआ है, तो वही पूछ रहा हूं ना आपको, तो बताओ इसका क्या हो सकता है। और एक्सप्रेशन एक्सप्रेशंस का क्या हो सकता है और इसके अलावा, इसके अलावा हो सकता है, इसको बोल सकते हैं चैनल, ठीक है, इसको चैनल्स बोल सकते हैं कि अलग अलग जो जब चैनल की बात करते हैं ना अलग अलग तरीके से, तो इसको बेसिस ऑफ एक्सप्रेशंस बोला जा सकता है या बोला जा सकता है चैनल। तो सबसे पहले किसको पढ़ते हैं, रिटर्न को, फिर ओरल को, ठीक है, नंबर एक लगाना भूल गया यहां पर, visual, audio visual, non verbal और नो Communcation. तो सबसे पहले यहां ही एक ओवरव्यू ले लेते हैं, उसके बाद एक एक करके पढ़ते हैं। जब रिटर्न की बात करते हैं, in this type of communication, ऐसे Communcation के टाइप के अंदर the message is send and obtained through the printed and hand written text, ठीक है। जब भी इस तरीके की बात करते हैं, किस तरीके की, कि रिटर्न Communcation किया जाता है। देखो Communcation हमारे, मैंने बताया पीछे कितने बेसिस के ऊपर होते हैं। अभी जो हम कर रहे हैं फर्स्ट वाला बेसिस है एक्सप्रेशन के टाइप कर रहे हैं। तो सबसे पहला इसके अंदर क्या है, रिटर्न। रिटर्न की जब बात करते हैं, या तो किसी भी तरीके का प्रिंटिंग पेपर, ठीक है, प्रिंटेड पेपर या हैंड रिटन टेक्स्ट होते हैं, जैसे हमारी क्या होगी, बुक हो गई, ठीक है, किसी भी हैंड हैंड रिटन लेटर लिख दिया, किसी को लेटर लिखकर Communcation कर लिया, वो सारी चीजें रिटर्न के अंदर आ जाती हैं। उसके बाद बात करते हैं ओरल की। ओरल की जब बात करते हैं, इसको दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया जा सकता है। कितने, दो पार्ट के अंदर। अब देखा जाए ना, कई लोग क्या बोल देते हैं, जब किसकी बात करते हैं हम लोग, ओरल Communcation की बात करते हैं या हम करते हैं वर्बल Communcation की बात, तो वर्बल Communcation को ना दो तरीके से बांट देते हैं। जैसे यहां वर्बल लिख दिया, वर्बल के अंदर ओरल Communcation आ जाएगा, रिटन Communcation आ जाता है, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है ना। कई बार क्या कर देते हैं हम लोग, दो तरीकों से इसको बांट देते हैं। कैसे कि अगर वर्बल Communcation है, वर्बल Communcation को कैसे माप सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, कैसे डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले जो ओरल हो सकता है वर्बल का, या ऐसे कर सकते हैं कि टाइप ऑफ Communcation बांट दिया, एक की साइड, एक मिनट कोई खाली पेज देखने दो मेरे को, यही समझा देता हूं, यहां जल्दी समझ आएगा। जब किसकी बात करते हैं, Communcation की बात करते हैं, बेसिस ऑफ Communication की बात करते हैं। अगर बेसिस ऑफ Communication एक और बना दूं तो उसके अंदर क्या आ जाएगा, यहां वर्बल लिख दिया और यहां क्या लिख दिया, नॉन वर्बल, जो आज तक आप पढ़ते आए हो, आज तक जो पढ़ते आए हो, ठीक है। जो वर्बल होगा वो कितने टाइप का होगा, वर्बल होगा ओरल प्लस यहां आ जाएगा रिटर्न, ठीक है, और ये अलग आ जाएगा अपना नॉन वर्बल आ गया, नॉन वर्बल के तरीके आ जाएंगे सारे के सारे इसमें। और जो ओरल होता है ना, वो आगे कितने टाइप का होता है, दो तरीके का होता है। ओरल भी दो तरीके का होता है। नंबर वन पे कौन सा होता है कि कई बार आप लोग क्या करते हो, ओरल के अंदर फेस टू फेस करते हो।
और यहाँ क्या करते हो इसके अंदर, ओरल के अंदर क्या करते हो, दूसरे नंबर वाला टेलीफोन वाला, ठीक है, टेलीफोन करके यहाँ हमारा डिस्टेंस वाला भी आ जाता है, वो आगे करेंगे डिस्टेंस वाला। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन ओरल के अंदर दो चीजें डाल देते हैं हम कि रिटर्न को अलग लिख करके, क्योंकि रिटर्न अपने आप में अलग तरीके का है। तो यहां पर बात करते हैं ऑडियो की। जब एक बंदा बोलता है दूसरा बंदा उसको सुन लेता है, ठीक है ना, एक बंदा किसी ना किसी तरीके से बातचीत करता है, बोलता है ओरल के अंदर, वो एक बंदा अपने कानों से सुनता है, एक बंदा मुंह से बोलता है, ठीक है, उसको ओरल के अंदर ले लेते हैं। उसके बाद बात करते हैं वर्बल की। वर्बल के अंदर किसी भी तरीके का वर्ड यूज किया जा सकता है, और वर्बल मैंने पहले बता दिया है, जो वर्बल Communcation है ओरल का भी पार्ट है और रिटन का भी पार्ट है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं विजुअल की। विजुअल क्या होता है? विजुअल के अंदर कोई ना कोई चीज सामने आप देखते हो, उसके अंदर इमेज आ सकती है, ठीक है, किसी भी तरीके की इमेज आ सकती है, जिसके अंदर क्या हो, मोर विजुअल, देखने वाली चीज ज्यादा हो और पढ़ने वाली चीज कम हो, ठीक है ना, देखने वाली चीज ज्यादा हो, पढ़ने वाली चीज कम हो, ऐसे Communcation को विजुअल किया जाता है। मतलब कोई जैसे कहीं पर आप जाते हो, घूमने जाते हो, ठीक है, विजुअल का नजारा लेते हो, विजुअल Communcation करते हो, देख करके बोलते हो कितनी सुंदर पहाड़ियां हैं, ठीक है, वो विजुअल है, ठीक है। वहां एक छोटा सा बोर्ड लगा होगा, ठीक है, कि इस पहाड़ी की ऊंचाई इतनी है, थोड़ा देख करके आ, मतलब आनंद लीजिए, कहीं आप खाई में ना गिर जाएं, ठीक है, या इतने किलोमीटर के डिस्टेंस पे ये हमारी क्या है, जो पहाड़ी है, इतने किलोमीटर ऊपर है, नीचे है, या मतलब इतनी इसकी ऊंचाई है, वो सारी बातें, इतने फीट की ऊंचाई है, वो सारी बातें लिखी होती हैं। मतलब मोर विजुअल और लेस टेक्स्ट की बात करते हैं। उसके बाद ऑडियो विजुअल की बात करते हैं। ऑडियो विजुअल की क्या बात होती है, जब वॉइस के साथ साथ आप कोई ना कोई चीज सुनते हो, ठीक है, जैसे आप कोई ना कोई वीडियो देख रहे हो, जैसे अभी हमारा Communcation हो रहा है, अभी हमारा जो Communcation हो रहा है, आपका कानों में मेरी आवाज जा रही है और आंखों के थ्रू आप क्या देख रहे हो, ये स्लाइडें देख रहे हो, ठीक है, उसको बोला जाता है audio visual. Non verbal communication क्या होता है? नॉन वर्बल Communcation, ठीक है, आंखों ही आंखों से बातें कह जाना नॉन वर्बल Communcation होता है, ठीक है। फेस का एक्सप्रेशन कैसा है आपका, उसकी बात करते हैं, ठीक है। उसके बाद गेस्चर की बात करते हैं, अटेयर की बात करते हैं, मतलब आपका पहनावा कैसा है, ठीक है, आपका पहनावा कैसा है, आप किस तरीके से पहनते हो, वो सारी चीजें नॉन वर्बल में आती हैं। आपका कल्चर कैसा है, कल्चर के अकॉर्डिंग ही पहनते हो ना। जैसे हम लोग क्या करते हैं, हाथ के अंदर मतलब थोड़ा एक आ, मतलब किसका बैंगल डालते हैं, आयरन का, लोहे का बैंगल डालते हैं, ठीक है। तो कुछ लोग अलग तरीके से चूड़ियां डालते होंगे, ठीक है, मतलब अलग अलग सबका पहनावा होता है। उसके बाद ये सारी की सारी चीजें किसके लिए यूज होती हैं, ट्रांसफर होती हैं, किसके लिए ट्रांसफर की जाती हैं, Communcation करने के लिए।
उसके बाद नो Communcation की बात करते हैं, जहां पर किसी भी तरीके का Communcation नहीं होता। It refers to total elimination of the response of receiver to the message. जैसे मान लो यार किसी भी तरीके का आपने कोई भी मैसेज दिया, आपने किसी को कोई भी मैसेज दिया, मान लो आपने किसी को जीमेल कर दिया, कुछ अपना शेड्यूल पेपर सेंड कर दिया या कुछ क्वेश्चनर सेंड कर दिया उसको, पर वो सामने वाला बंदा किसी भी तरीके का आपको रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, तो वो नॉन Communcation हो गया कि वो आपके अनफेवर में है, आपका जो मकसद था वो पूरा नहीं हो सका, ठीक है। किसी ना किसी तरीके से चुप्पी साध रखी है। जैसे आपकी लड़ाई हो जाती है, आपका जो शादीशुदा लोग होते हैं तो दो दिन बीवी ना बोल ले तो नॉन Communcation है, ठीक है। वही बात यहाँ पर बताई गई है। उसके बाद देखो ये हिंदी वाले हैं, अपना पढ़ लेना, ठीक है। हिंदी वालों के लिए भी सेम स्लाइड मैंने बना दी है। उसके बाद देखो आगे, देखो अब बात करते हैं वर्बल की, नॉन वर्बल की, विजुअल की, क्योंकि ज्यादातर अगर नेट पे देखोगे ना इस तरीके की स्लाइडें मिलेंगी जिसके अंदर एक्स्ट्रा नहीं दिया होगा, सिर्फ बेसिस ऑफ चैनल के या बेसिस ऑफ एक्सप्रेशन के दिया होगा, ठीक है। वर्बल की बात करते हैं, वर्बल यूज ए स्ट्रॉन्ग, ये स्ट्रॉन्ग वाला हमारा क्या होता है, कॉन्फिडेंट स्पीकिंग वॉइस, ठीक है। जहां पर ये स्ट्रॉन्ग क्या होता है, Communcation स्ट्रॉन्ग होता है और स्ट्रॉन्गली इसको यूज करते हैं, कॉन्फिडेंस के साथ यूज करते हैं। एक्टिव लिसनिंग होती है, ठीक है। एक्टिव क्या होती है, एक्टिव लिसनिंग होती है। कैसे होती है कि मैं कुछ ना कुछ बोल रहा हूं ना, आप एकदम एक्टिव होके सुनोगे, ठीक है ना। आप क्या करोगे, एकदम एक्टिव होकर के इन चीजों को सुनोगे। उसके बाद बात करते हैं अवॉइड फिल्टर, जो फिलर्स वर्ड होते हैं या फिल्टर किए हुए वर्ड इसके अंदर यूज नहीं किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि आप उन चीजों को अवॉइड करते हो, क्योंकि आपने सब कुछ सामने बोलना है, ठीक है। मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, कुछ गलत थोड़ी बोलूंगा, फिलर की हुई चीजें थोड़ी बोलूंगा, या ऐसा लगा लो कि किसी की उठा करके बातें नहीं बोलूंगा। जो चीजें सामने आपके सामने बोलूंगा आपके लिए एक लाइव एविडेंस है, ठीक है। अब कोई मान लो किसी की चुगली या मुंह पे थोड़ी करता है, पीठ के पीछे तो बहुत लोग बोलते हैं, ठीक है ना। पीठ के पीछे तो बहुत, जिनका दम नहीं चलता वो फिर नॉन Communcation करके या अलग तरीके से फेक आइडिया बना बना के अपनी भड़ास निकालते हैं। सीधा तो दम चलता नहीं कई लोगों का, तो वही बात है ना। और देखनी भी वैसे लोगों ने देखनी भी हमारी पूरी की पूरी क्लास होती है, ठीक है ना। सही बात है ये, जिनका दम वैसे नहीं ना चलता, लाइव तरीके से नहीं चलता, वो क्लासेस हमारी देखेंगे चोरी चोरी, और वहां पर क्लासेस देखने के बाद उनको डिसलाइक भी करके जाते हैं कई लोग तो, ठीक है। अवॉइड इंडस्ट्री जैग्रॉन, जैग्रॉन क्या होता है, मतलब आप ऐसे वर्डों को यूज ना करें जो कॉमन नहीं है या जिसके बारे में आपको पता ही नहीं है, ठीक है। जैसे मैंने कल एक चीज बनाई थी, कल कौन कौन बंदा जाग रहा था कल रात को? वैसे मैंने लिखी थी एक चीज, कौन सी चीज लिखी थी किस बंदे को याद है? मैं बता देता हूं आपको। आ, कल रात मैंने एक चीज डाली थी, वो चीज थी हमारी एक, एक मिनट मेरे को मिल ही नहीं रही क्या था, क्योंकि तीन स्टेटस बनाए थे। ये, ये वाली चीज कि अलोन बट रोबस्ट, रोबस्ट, इसका मतलब क्या हुआ? ये वर्ड आपने पहली बार सुना है, मान लो इसको इजी वे में बोला जाए इसी चीज को, तो मैं लिख दूंगा अलोन बट स्ट्रॉन्ग, ठीक है। इतनी बात थी, बात तो इतनी थी, वही बात है, जैकग्रोन वर्ड यहां पर यूज नहीं करने, when appropriate चीजों को यूज करना है यहाँ पर, ठीक है ना। जहां पर कोई भी बात है आप सिंपल वे में करो। हाँ, अलोन वाली बिस्वा यही बात है ना, रोबस्ट लिखा था मैंने, तो आप सिंपल चीजों को यूज करो वहां पर। आपको क्या जरूरत है भाई इतने मतलब महान वर्ड लिखने की, ठीक है, जिसका पता भी नहीं होता किसी को। किस किस बच्चे को पता था, सच बोलना, किस किस बच्चे को रोबस्ट का पता था, रोबस्ट का पता था, किस किस बच्चे को पता था, सच बोलना, ठीक है, सच बोलना इस बात के ऊपर पाप लगेगा। जिसको नहीं पता नो लिख दो, जिसको पता है यस लिखना। तनीषा को भी नहीं पता था, बिस्वा को भी नहीं पता था, आशु को भी नहीं पता था, डिक्शनरी से देखा था, सिमरन ने डिक्शनरी पता तो नहीं था ना, बरनाली को भी नहीं पता था, प्रतीक्षा को पता था भाई, ठीक है, प्रतीक्षा, प्रतीक्षा ही है ना आपका नाम, ठीक है। ये नई स्टूडेंट आई हैं, कल ही कोर्स ज्वाइन किया इन्होंने। अर्चना को भी नहीं पता था, मतलब कई बच्चों को पता है। देखो जिसकी तो इंग्लिश अच्छी है, जो मेरे जैसा सीख रहा है वो तो इंटरेस्ट लेता है कि इंग्लिश सीखेंगे यार, कुछ ना कुछ फायदा होगा, ठीक है, उनको तो पता लग जाएगा। उसके बाद नॉन वर्बल की बात करते हैं। देखो दोनों मुंह ऐसे करके खड़े हैं, आंखों ही आंखों में बात करते हैं, इमोशन एंड फीलिंग को समझते हैं जिसके अंदर, ठीक है। फिजिकली आप फील करते हो किसी भी चीज को, be intentional about your non verbal communication. आपका कोई इंटेंशन नहीं होता, फिर भी आप उन चीजों को फील करवाते हो, ठीक है ना। श्रेया को भी नहीं पता था, ठीक है जी, ठीक है भाई। Mike नोमी non verbal communication you find effective. Sir good afternoon, verbal communication फिर से मतलब, अच्छा हाँ जी हाँ जी, गुड आफ्टरनून हो गया आपका। वर्बल कम्युनिकेशन, मैंने सोचा पता नहीं क्या हो गया। विजुअल वाली बात करते हैं, विजुअल के अंदर क्या होता है कि आप देख करके बात करते हो, रिटर्न के अंदर है ये सारे लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हो, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। आज दोनों पीडीएफ डाल दूंगा, और ये देखो आगे देखो, आगे समझ लेते हैं type of communication. Type of communication के अंदर जो आज का पढ़ रहे हैं सिर्फ उसके टाइप बताए गए हैं। सबसे पहले वर्बल की बात करते हैं, फेस टू फेस, टेलीफोन है, थ्रू the spy और जूम। जैसे हम लोग जूम मीटिंग पे बैठे हैं, बातें मार रहे हैं, तो ये क्या हो गया, वर्बल Communcation हो गया। और स्काइप के अंदर यहाँ हमारा क्या होता है, स्काइप के अंदर या जूम मीटिंग के अंदर देखो आप भी बोल सकते हो। कल मैंने रात की जो क्लास ली थी सुपर कन्वर्सेशन वाली, उसके ऊपर आप भी बोल सकते थे, मैं भी बोल सकता था। मैंने बोला मैं आपको अनम्यूट कर दूंगा, ठीक है, म्यूट किया हुआ था, अनम्यूट कर सकता था आपको, तो वहां पर आप बोल सकते थे। तो आप, आप भी कुछ वर्ड बोलोगे, मैं भी। तो उस तरीके से बोला है इन्होंने कि जो स्काइप होता है या जूम होता है, इसके ऊपर चैटिंग विद the जो फ्रेंड एंड फैमिली है, इसके ऊपर चैटिंग भी कर सकते हो फ्रेंड एंड फैमिली के साथ, किसी भी तरीके की गपशप कर सकते हो। और दूसरी बात आपको बोल देता हूं, जो होती है सोशल मीडिया की चैटिंग। अभी एक क्वेश्चन है, बार-बार हमारे यूजीसी नेट वाले देते हैं, जो सोशल मीडिया की चैटिंग होती है, इंटरनेट की चैटिंग होती है और कुट की चैटिंग होती है। और कुट भी एक तरीके का यार, जैसे फेसबुक चलता है ना, ऐसे होता है सोशल मीडिया, ठीक है ना, इसके ऊपर भी चैटिंग वैटिंग कर सकते हैं। 2012 के अंदर मैंने इसके ऊपर अकाउंट बनाया था, ये इतना चला नहीं था, ठीक है। सोशल मीडिया जितने भी है ना, उ-, उसके ऊपर जो भी चैट करते हो, वो कौन सा चैट होता है हमारा, कौन सा Communcation होता है, वो होता है पैरेलल Communcation, ठीक है ना, वो होता है पैरेलल Communcation. वो याद रखना आप लोगों ने, क्योंकि यूजीसी नेट के अकॉर्डिंग ही याद करनी पड़ेगी ना हमें सारी चीज। नॉन वर्बल Communication क्या होता है, आई कॉन्टेक्ट करते हो, बॉडी लैंग्वेज है, फेशियल एक्सप्रेशंस है आपके, ठीक है, टोन ऑफ वॉइस क्या है, पोस्चर एंड गेस्चर क्या है, ये सारी की सारी चीजें आपको नॉर्मल सी बता देता हूं कि आई कॉन्टेक्ट है, जब आप, कल भी मैंने आपको बोला था, जैसे आप क्या करते हो, जब भी कोई भी अपने फ्रेंड के साथ है कि आज कुलचा बर्गर खाने जाएं, पार्टी दोगे, ठीक है, वो दूसरे को ओए चल चल, ठीक है, आंखों से बात करते हैं जब, ठीक है भाई चल चल इसके पैसे लगेंगे, इसको लेते हैं आज दो हाथों से, वो चीज होती है। बॉडी लैंग्वेज क्या होती है, किसी को चूंटी काट देना, ठीक है, और उसको बोलना या थप्पड़ मार देना, ये बॉडी लैंग्वेज के अंदर आता है जब आप टच करते हो, ठीक है। आगे और भी चीजें हैं, बॉडी लैंग्वेज भी बहुत टाइप के होते हैं, आगे पढ़ेंगे। बस ये होता है कि ये नॉन वर्बल का टाइप है, फेस के ऊपर एक्सप्रेशन कैसा आ रहा है, जैसे मैं अभी बोल रहा हूं कि भाई टोन, टोन के ऊपर ध्यान दो, मैं किस तरीके से आपको बता रहा हूं, साथ में किस तरीके से पोस्चर गेस्चर ले रहा हूं, ठीक है। पोस्चर होता है एकदम बैठने का, जब आप इंटरव्यू देने जाते हो आप किस तरीके से बैठे हो, टांग के ऊपर टांग रख के बैठे हो, लेग के ऊपर लेग रख के बैठे हो, तो मतलब सामने वाला बंदा सोचता है बड़ा कॉन्फिडेंट बंदा है। गेस्चर क्या होते हैं, जब आप किसी को कुछ समझाना चाहते हो, ठीक है, जैसे थम्स अप करते हो, भाई खींच दे काम को, अच्छा चल रहा है तेरा काम, ठीक है, अच्छा सिस्टम है तेरा, इसी तरीके से करता रहे, बहुत ही अच्छा कर रहा है तू, ठीक है। थम्स अप के लिए वो बोल देते हैं। टोन ऑफ वॉइस, जैसे मैं बोल रहा हूं कि भाई ठीक है ना, जितना समझा रहा हूं इतना समझो, फालतू बात मत करो, पढ़ाई के ऊपर ध्यान दो, ठीक है। वो टोन के ऊपर डिपेंड करता है कि मैं किस तरीके से बोल के आपको समझा रहा हूँ। रिटर्न के अंदर जो अभी हम लोगों ने पीछे समझा था, ये वाले समझे से था, सारे के सारे इसको एक्सप्लेन किया। रिटर्न के अंदर क्या आ जाता है, ईमेल आ जाता है, रिपोर्ट आ जाती है। ईमेल के ऊपर भी आप लिख के भेजते हो, कोई भी रिसर्च कर रहे हो, रिसर्च के अंदर मैंने बताया आपको कोई ना कोई तरीके की रिपोर्ट। सर टोन तो वॉइस है ना, अरे हाँ हाँ मैं बता रहा हूँ, देखो टोन द्वारा समझा देता हूँ। टोन का मतलब क्या होता है कि आप कितना स्पीडली बोल रहे हो, कितना किसी शब्द के ऊपर कितना प्रेशराइज करके बोल रहे हो किसी भी चीज को, ठीक है ना, कहां पर आप दबाव दे रहे हो, शब्दों के हेर फेर को बोला जाता है। मतलब शब्दों के ऊपर जब आप बात करते हो ना, जैसे कि रिटन Communcation क्या है, ठीक है, मैं ऐसे बोल रहा हूं, इसको अपने तरीके से समझाने का तरीका, टोन भी बहुत काम करती है बच्चों को समझाने के अंदर। फेशियल एक्सप्रेशन, आपके गेस्चर है, बॉडी लैंग्वेज है, आई कांटेक्ट है, जो नॉन वर्बल है ना। मैं एक आपको बात बताता हूं, एक बात मैंने लिखी थी, एक मिनट में आपको बताता हूं कि आज के टाइम में, आज के टाइम में क्या होता है कि ह्यूमन Communcation किया जाता है। यहां लिख देता हूं the human Communcation, ठीक है, इसको समझ लेना, Communcation है, Communcation यहां ना कंसिस्ट आना था, Communcation consist of 65% non verbal Communication, ठीक है, यहां पर लिखना है नॉन वर्बल Communication, ठीक है। एंड डेली लाइफ के अंदर हम लोग जो यूज करते हैं, जैसे भी हम एग्री होते हैं, एग्री होते तो अलग टोन हो जाती है, हाँ ठीक है ना, एग्री हो जाते हैं। अगर देखा जाए ना डेली लाइफ में, ठीक है, डेली लाइफ में 93% हम लोग क्या करते हैं, नॉन वर्बल Communication को यूज करते हैं, ठीक है। ये एक बुक में लिखा हुआ है, नाइंटी, 93% डेली हम नॉन वर्बल Communication को करते हैं देखा जाए तो, ठीक है। 65% है ह्यूमन है, वो कंटेन करता है, कंसिस्ट रहता है, आ, मतलब बाकी सारा हमारा जो बच जाता है ना।
जो कितना बचेगा, थर्टी फाइव बचेगा ना, जो भी। इसको, इससे क्या कर लेता है बंदा, सारे का सारा वर्बल Communcation करता है sixty five percent. Non verbal communication आपके लिए सबसे जरूरी है। नॉन वर्बल Communcation, जैसे मैं गुस्सा होके आपको बोल देता हूँ यार पढ़ते क्यों नहीं हो, हैं, तो आवाज के अंदर थोड़ी टोन अलग तरीके की लाऊंगा, तो वो सारी बातें नॉन वर्बल Communcation के अंदर आती है। रिटर्न में ईमेल आएगी, रिपोर्ट, जैसे आपने कोई रिसर्च करी, <laughs> रिसर्च करने के, करने के बाद, सॉरी, रिसर्च करने के बाद आप कोई भी काम करते हो ना, कोई भी काम करने के बाद अपना कोई भी रिपोर्ट लिखोगे, जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगी आपकी कंपनी की, उसको दिखाओगे, वो भी सारे का सारा रिटर्न Communcation है। बुलेटिन्स आ सकते हैं किसी भी तरीके के, जैसे बुलेटिन कैसे बनाते हैं, जैसे मैंने ये बुलेटिन लगा दिया, ठीक है, इसके ऊपर अगर बुलेटिन लगा देता आगे ऐसे, ठीक है, अलग अलग तरीके के। सर कल से मेरा एग्जाम है, है क्लास नहीं कर पाऊंगा, कोई चक्कर वाली बात नहीं, आप तैयारी कर लो अपनी बैठकर बच्चे, आकाश तैयारी कर लो आज, आज कोई बात नहीं है, सिंपल सी क्लास है, अगर ऑफलाइन वीडियो देखोगे समझ आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं मैनुअल, अपने मैनुअल के अकॉर्डिंग, लेटर के अकॉर्डिंग, टेलीग्राम है, टेलीग्राम पे भी लिख के करते हो, व्हाट्सएप आ गया आपका, ठीक है, व्हाट्सएप आ गया, फेसबुक आ गया, ठीक है, और क्या क्या यूज करते हो, स्नैपचैट यूज करते हो, जो भी यूज करते हो, तो वो सारी की सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं, ठीक है। ऑडियो विजुअल का कोई एग्जांपल दो, नहीं तो फिर मैं दूंगा अच्छे वाला एग्जांपल ऑडियो वीडियो का, ऑडियो विजुअल का देना कोई एग्जांपल बच्चा, ठीक है। लिसनिंग Communcation क्या होता है, जहां पर आप इफेक्टिव तरीके से, क्रिटिकल तरीके से किसी बंदे को सुनते हो। क्रिटिकल एक्टिव लिसनिंग जिसको बोल दिया जाता है, active listening is the key of all effective communication. जितने भी सारे Communcation है ना, जितने भी सारे हैं, सबसे बड़ी बात है ना, बोलने से ज्यादा सुनने की आदत डालो, सुनने की, सुनने की आदत डालो, ठीक है। सबसे ज्यादा मेन जो बात है ना, अगर आपने सीखना टीवी वीडियो, और सर जब हम प्रेजेंटेशन देते हैं, ऑडियो विजुअल करते हैं, सबसे बड़ी बात है जब आप टिकटॉक देखते हो <laughs> वो हमारा क्या हो सकता है, ऑडियो विजुअल उसके अंदर आ सकता है। जब आप प्यारे प्यारे लोगों की टिकटॉक देखते हो और लाइक मारते हो, वो एक्टिव लिसनिंग सब सभी जिंदगी की की है ये, ठीक है ना। सक्सेस की भी की है एक्टिव लिसनिंग, और जिंदगी की भी की है। अगर एक्टिव लिसनिंग आप करना सीख गए ना, तो आपका आधा काम, जैसे आप क्या करते हो, रिसर्च करते हो ना, रिसर्च के अंदर रिसर्च की प्रॉब्लम्स को डिफाइन करते हो, ठीक है, प्रॉब्लम डिफाइन करते हो ना, आपका आधा काम खत्म हो जाता है। अगर किसी भी क्लास को, किसी भी सामने वाले पर्सन को एक्टिवली सुनोगे ना, एक्टिव लिसनिंग करोगे, तो आपका आधा काम वहाँ खत्म हो जाएगा, आप अपने Communcation को अच्छा कर पाओगे। सुनने की तभी बोलता हूं, बोलने से ज्यादा, बहस करने से ज्यादा सामने वाले को अंडरस्टैंड करो, उसके बाद उसका आंसर करो, ठीक है। अगर सामने वाला ज्यादा ही ओवरफ्लो हो रहा है ना, तो उसको प्यार से समझाओ, प्यार से नहीं समझता तो बात करना ही बंद कर दो, ठीक है भाई तू पहले देख, उसके बाद आइयो, पहले मेरे को समझ ले, मैं ऐसा नहीं हूं वैसा नहीं हूं, जो भी आपने देना है अपना एक्सक्यूज। पर लिसनिंग Communcation है ना, सभी Communcation के लिए इफेक्टिव Communcation होता है, ये की होती है। जैसे सक्सेस की की कंसिस्टेंसी थी, उसी तरीके से ये बात बोली जाती है कि पूरे Communcation की जो की है लिसनिंग Communcation है। उसके बाद विजुअल की बात करते हैं, ये मैंने बता ही दिया है, फोटोग्राफ, इमेज, विजुअल प्रेजेंटेशन और साथ में यहाँ टिक टॉक, ठीक है, अब तो समझ गए होंगे। अब एक एक करके पढ़ लेते हैं। वर्बल Communcation क्या होता है? Verbal communication is a type of communication where information, जहां इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज किया जाता है, किसके द्वारा? सेंडर के द्वारा और रिसीवर के द्वारा। यूज the, using या यूज the speech और वर्ड, ठीक है। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है कि जब हम लोग किसी भी स्पीच के थ्रू, किसी भी वर्ड के थ्रू या किसी भी तरीके से कोई भी ऑडियो बात करते हैं, ऑडियो वाली बात करते हैं, जिसके अंदर बोलना शामिल है, वो वर्बल Communcation के अंदर इंक्लूड किया जाता है। और ये सबसे मोस्ट कॉमन टाइप होता है हमारा वर्बल Communcation है, जो किसका Communcation का सबसे मोस्ट एंड इफेक्टिव टाइप होता है, जिससे बातचीत करके सारा मैटर सुलझा लेते हो या किसी से कुछ भी समझ लेते हो। जैसे मैंने बता दिया कि सारी रात मैंने पीडीएफ बनाई, ठीक है, अकेला बैठा रहा, रिटर्न Communcation करता रहा, लेकिन अगर ये पीडीएफ आपको ऐसे ही पकड़ा दूंगा मैं, तो आपको सिर्फ कितना समझ आएगा, तीस परसेंट समझ लोगे। लेकिन इसी चीज को बोल के समझाऊंगा तो आप कितना अस्सी परसेंट तक समझ जाओगे। लेकिन आप इसको खुद प्रेजेंट करोगे दूसरों के सामने, हंड्रेड क्या एक सौ दस परसेंट समझ जाओगे कि क्या लिखा है, क्योंकि आप एक एक वर्ड को एक्सप्लेन करोगे उस टाइम पर। हम लोग ध्यान नहीं देते, मैं तो एक एक वर्ड तभी पढ़ाता हूं कि मेरा भी अच्छे से कंसेप्ट क्लियर रहे और आपका भी क्लियर हो, ठीक है। आपको भी मैं ऐसा पढ़ा देता हूं कि आपका अस्सी से नब्बे परसेंट क्लियर हो जाए, ठीक है, अस्सी से नब्बे परसेंट आपका क्लियर हो जाए जितना भी आप करते हो। उसके बाद देखो इसके अंदर, ठीक है, personal as well as professional level, आप इसको पर्सनल और प्रोफेशनल लेवल के ऊपर भी यूज कर सकते हो। It can be used to personal conversation with your family. अगर पर्सनल में करोगे तो पर्सनल के अंदर कौन-कौन आ सकता है आप देख सकते हो, ठीक है सर। वर्बल Communcation में फिजिकल प्रेजेंस, प्रेजेंस रहता है क्या बोलने वाला और सुनने वाले का? फिजिकल प्रेजेंस कैसे रहेगा? ठीक है, बोलोगे तो मुंह से बोलोगे ना, फिजिकली यूज होता है, पर जो बात है ना वो ये बात है कि होना जरूरी नहीं है, प्रेजेंस होना जरूरी नहीं है, प्रेजेंट रहनी जरूरी नहीं है। फिजिकल जो चीजें होती हैं वो नॉन वर्बल में आएंगी, ठीक है, नॉन वर्बल में आएंगी। देखो आप फोन के ऊपर बात करते हो, ठीक है, वहां तो आपकी वॉइस जा रही है, वो आपकी फिजिकल एक्टिविटी तो नहीं देख रहा ना कि आप टांगे ऊपर करके सिर नीचे करके फोन रख के बात कर रहे हो, योगा करते करते बात कर रहे हो, तो वो चीजें मैटर नहीं करती वर्बल Communcation में। ये पर्सनली भी हो सकता है और प्रोफेशनली। पर्सनल के अंदर आपकी फैमिली, आपके रिश्तेदार, आपके फ्रेंड्स लोग और अदर पीपल आ सकते हैं जिनको आप जानते हो। और जब बात करते हो प्रोफेशनल तरीके की, सही बात है ना, ठीक है, thank you, समझ गए, कोई चक्कर वाली बात नहीं है। जो ना आए तो कमेंट कर दिया करो। प्रोफेशनल की बात है, जब आप स्कूल में जाकर मैम को बोलते हो मैम मैंने आज काम नहीं किया, और मैम एक चांटा डेढ़ दिन कान के नीचे लगाती है और बोलती है बेटा क्यों नहीं किया, फिर आप वहां पर जो एक्सक्यूज देते हो ना उसको बोला जाता है प्रोफेशनल, ठीक है। प्रिंसिपल से बात करता है कोई भी टीचर है, कॉलेज के अंदर आप बात करते हो, वर्क प्लेस के ऊपर जहां फैक्ट्री में गप्पे मारते हो अपने दोस्तों के साथ या अपने कॉलीग के साथ या अपने सीनियर के साथ बात करते हो, वो सारी की सारी बातें Communcation किसके अंदर आती हैं, वर्बल Communcation के अंदर आती हैं। वर्बल Communcation बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है because it efficient and the feedback comes there and then. जब भी आप बात करते हो ना, कोई भी बात करते हो, पहले Communcation करते हो, Communcation करते करते सामने वाला बंदा अगर गालियां निकालोगे सामने से गालियां बरसेंगी, प्यार से बोलोगे तो प्यार से भाषा की बात करेगा वो सामने वाला बंदा। मतलब एफिशिएंट तरीका है, आपको साथ ही साथ फीडबैक मिलता है, फेस टू फेस Communcation इसके अंदर होता है ना, तभी बोलते हैं ना साथ के साथ आप इसके अंदर कोई भी फीडबैक ले सकते हो। साथ में बात करते हैं the sender generate the idea transmission use voice. Voice का यूज करके आप किस चीज को ट्रांसमिशन करते हो, अपने आइडिया को ट्रांसमिशन करते हो। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अपनी जितनी मेरे पास नॉलेज आपको दे रहा हूं, बोल के समझा रहा हूं, स्लाइड के थ्रू समझा रहा हूं। साथ में the receiver receive the message, message receive करता रहता है एंड इंटरप्रेट करता रहता है साथ के साथ एंड रिप्लाईज टू it, आपको साथ ही साथ उसका उत्तर देता है, मतलब साथ ही साथ आपको फीडबैक मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, साथ के साथ फीडबैक मिलना आपको स्टार्ट हो जाएगा। थस एवरी हैपन्स, ठीक है, इसके अंदर जितने भी काम किए जाते हैं वो सारे के सारे, अ, जो इंटेंटली हमारे हो सकते हैं किसके अंदर, वर्बल Communcation के अंदर हो सकते हैं। इस प्रकार आपको सब कुछ तुरंत ही, ठीक है, साथ की साथ ही मिलना स्टार्ट हो जाता है, इंस्टेंटली मतलब साथ की साथ।
तो एक मिनट आपका रह गया, आप ज्वाइन कर लो पहले क्लास को, उसके बाद यहीं से स्टार्ट करते हैं। मे बी आपको क्लास, कल भी बहुत सारे बच्चों ने बोला कि सर आपकी Communcation की क्लास है ना बहुत ही अच्छी लगी है। Sir verbal communication pre plan हो सकता है, वेट इसको बताते हैं अभी, टेंशन मत लो, एक एक वर्ड करवाऊंगा। तो एक मिनट क्लास को रिज्वाइन कर लो, तो जल्दी से जल्दी आ जाओ, फिर करते हैं स्टार्ट। तो मैं एक चीज सोच रहा हूं ना, दो तीन स्लाइडें ऐड कर देता, मैं बीच में आपको समझा देता इनके। एक मिनट रुको सब लोग, एक मिनट रुको, मैं स्लाइडें ऐड कर देता हूँ, ठीक है, ताकि जो चीजें नहीं हों बीच में वो करवाता रहूं साथ के साथ। बाद में दूसरी के साथ आपको आ, दो स्लाइडें मैंने ऐड कर दी हैं, इतनी तो काफी होंगी, ठीक है। दो स्लाइडें मैंने ऐड कर दी हैं ताकि आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज भी करवा सकूं अगर टाइम बचा तो, ठीक है। आप अब बोलो क्या क्वेश्चन पूछ रहे थे आप, क्या क्वेश्चन था आप लोगों का कि जो वर्बल Communcation है वो आ, क्या हो सकता है, क्या पूछा था, ऐसा कुछ क्वेश्चन था वो प्री प्लान, प्री प्लान वाला था ना, प्री प्लान हो सकता है कि नहीं? भाई दोनों हो सकते हैं, देखो दोनों हो सकते हैं। मैंने अभी आपको क्या पढ़ाया था, अभी आप ध्यान नहीं दे रहे हो, आंखें नहीं खोल रहे हो, ना ही अपना दिमाग खोल रहे हो थोड़ा, ठीक है। जो हमारा वर्बल Communcation होता है वो प्री प्लान भी हो सकता है और साथ के साथ क्या हो सकता है, अनप्लान भी, स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड दोनों हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं? जैसे प्रोफेशनल कन्वर्सेशन करते हो तो आपका स्ट्रक्चर्ड हो सकता है, ठीक है ना। जैसे प्रोफेशनल करते हो तो आपका स्ट्रक्चर्ड हो सकता है कि भाई कल मैडम को जाकर के ये बहाना लगाऊंगा, मेरी कॉपी पूरी नहीं है, मैडम मारेगी मेरे को, <laughs> तो वो सारी बातें किसके अंदर आ सकती हैं? प्री प्लान के अंदर आ सकती हैं कि पहले से घर से ही डिसाइड कर लिया, भाई मैंने तो ये बहाना लगाना, ये वर्ड मैंने बोलने हैं जाकर के, ठीक है ना, ये बहाना लगाना है और ये वर्ड मैंने जाकर के मैडम को बोलने हैं। और जब आपकी फाइट हो जाती है, गाली गलौज करने लग जाते हो किसी के साथ, अपने फ्रेंड्स को धक्का मुक्की देने लग जाते हो, ठीक है, उसके साथ बिना किसी इंटेंशन के इंस्टेंटली, देखो इंस्टेंटली की बात है ना, जब आपको इंस्टेंटली कोई ना कोई काम हो जाए, ऐसा ऐसा भिड़ंत हो जाए आपकी किसी के साथ, तो वहां पर क्या आप सोच के बोलोगे, क्या प्लान करोगे कि मैंने ये गाली देनी है, दस गाली दे जाएगा सामने वाला। तो वही बात है यहाँ पर कि आपका ये प्री प्लान भी हो सकता है और किसी भी तरीके से ये मतलब अनप्लान्ड भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम, फिर आगे पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ तक अगर प्रॉब्लम है तो बता दो, नहीं तो फिर आगे पढ़ते हैं। देखो ये क्लास भी मैं यूट्यूब के ऊपर डाल दूंगा, ठीक है, फ्री वालों में, ताकि यार जो बच्चे हैं कुछ कर लें, लेकिन मॉडल वाली क्लासेस मैं नहीं डालूंगा, ठीक है। एक आध मॉडल डाल देंगे, बाकी नहीं डालेंगे, ताकि क्योंकि यूट्यूब के ऊपर मेरे को चार बैच लेने पड़ते हैं, यूट्यूब पे भी बच्चे एक्टिव रखने हैं ना मुझे। आगे देखो, मैंने पहले ही यहाँ पर बहुत सारे समझाया आपको कि वर्बल कौन से होते हैं, फेस टू फेस होता है, फोन के ऊपर हो सकता है, जूम मीटिंग के ऊपर, स्काइप के ऊपर हो सकता है, चैटिंग हो सकती है, परिवार के साथ बैठकर मनोरंजन की जब बातें करते हो, ठीक है। ओरल Communication, वर्बल के दो टाइप होते हैं। एक टाइप तो मैं आपको ये बताया है कि वर्बल के अंदर दो टाइप होते हैं, पहले ही समझाया था आपको कौन कौन से हो सकते हैं वर्बल के अंदर दो टाइप, बताना, देखता हूं कितना जाग के बैठ रहे हो, बताओ बताओ कौन कौन से बताए थे अभी। वर्बल के अंदर दो होते हैं, एक तो ओरल वाला होता है, दूसरा कौन सा बताया था मैंने, oral and written. Very good, ठीक है, जाग रहे हैं अभी, जाग रहे हैं, ठीक है। ओरल एंड रिटन होते हैं, पहले करते हैं ओरल को, नंबर वन पे करते हैं किसको, ओरल को। जब ओरल Communication की बात की जाती है तो where we communicate by the speaking something word और सेंटेंस, ठीक है। जब आप लोग क्या करते हो, कुछ ना कुछ वर्ड बोलते हो, कुछ ना कुछ सेंटेंस बोलते हो, it can be further categorize किया जाता है दो बातों में, दो चीजों में कैटेगराइज किया जा सकता है इसको। डिस्टेंस, एक तो सेंडर हो सकता है, दूसरा रिसीवर हो सकता है। एक बात रिसीवर बोलेगा, एक सेंडर बोलेगा, एक रिसीवर बोलेगा, दोनों का आपस के अंदर जिस प्रकार का प्रेक्षण होता है, जिस प्रकार का संप्रेक्षण या संचार हो जाता है, उसको ही ओरल Communication बोला जाता है, ठीक है। उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है, दूरी होती है, उनके आधार पर देखा जाता है कि आप कितनी जल्दी बातचीत करते हो, सुन रहा है या आपको नहीं सुन रहा, वो सारी बातें। Face to face number one पे बात करते हैं, face to face. Face to face communication क्या होता है, आपके सामने कोई बैठा है, ठीक है, आप हिमाचल की पहाड़ियों में बैठे हो, ठीक है, वहां पर एक खाली मेज मिल गया आपको, बैठ करके सारा दिन बातें करते बैठे अपने फ्रेंड लोग के साथ, ठीक है, साथ में थोड़ा थोड़ा ड्यू भी पी रहे हो, <laughs> ठीक है, पार्टी कर रहे हो, वो आपका फेस टू फेस Communication हो सकता है। हंस लिया करो भाई, हंस लिया करो, कौन सा भाई मर्ग पे आए हो, ठीक है, हंस लिया करो, चार पांच दिन ही है जिंदगी के, ठीक है।
तो वही बात कर रहा हूँ, फेस टू फेस Communication है, आमने सामने बैठकर जब आप बातचीत करते हो, किसी एक प्लेस पर बैठकर सेम टू सेम बातें करते हो, वो आपकी पर्सनल भी हो सकती हैं। पर्सनल के अंदर आपका प्री प्लान नहीं होता ज्यादातर, प्रोफेशनल के अंदर आपका स्ट्रक्चर्ड और प्री प्लान हो सकता है। उसके बाद देखो टॉक ऑन फोन, कि फोन के ऊपर बात करते हो, ये तो बताने की जरूरत ही नहीं है, सबके चलते होंगे, ठीक है। उसके बाद this type of communication can happen between two और मोर, ठीक है, दो से दो ज्यादा। जब आप अपनी सफाई देते हो किसी को, कॉन्फ्रेंस लगाता हूं मैं अभी, रुको कॉन्फ्रेंस लगाता हूं, तो वो बात बोली गई है, दो या दो से ज्यादा लोग भी इसके अंदर शामिल हो सकते हैं। उसके बाद Communication के लिए किसी भी प्लेस की जरूरत नहीं होती, जो हमारा प्लेस होता है वो लैंडलाइन हो सकती है, आपका मोबाइल फोन हो सकता है, वो ही आपका प्लेस है। अपने घर बैठ करके बातें करो। ये Communication भी दो तरीके का हो सकता है, पर्सनल हो सकता है और प्रोफेशनल हो सकता है। जब आप अपने स्कूल टीचर से बात करते हो वो थोड़ी प्रोफेशनल तरीके से करोगे। जब अपने मित्र को बोलते हो क्या कर रहा है भाई, कहां पर खोया हुआ है, सारा दिन कॉल ही नहीं करता तू, तो वो आपकी क्या हो सकती है, पर्सनल हो सकती है, ठीक है। वीडियो कॉल वेयर, ये आगे और बता रखा है फोन के ऊपर कि आप वीडियो कॉल के द्वारा भी कर सकते हो, जो वर्बल Communication होता है वो साथ में विजुअल में भी आ जाएगा, विजुअल एंड ऑडियो विजुअल में आ जाएगा। साथ में develop to the verbal communication, आपको कौन कौन सी स्किल चाहिए है, किसको डेवलप करने के लिए, वर्बल Communication को डेवलप करने के लिए। Always use a confident and strong voice where communicate with other. देखो डर के नहीं बोलना यार, डर के बोलोगे तो आत्मविश्वास के साथ बोलो, कुछ भी बोल रहा है। मैं पतला हूं, ठीक है, मतलब शरीर का वो बोलते हैं ना कई लोग, यार तू आवाज इतनी कैसे निकाल लेता है, शरीर तो तेरा इतना को है। तो वही बात है कि कॉन्फिडेंस रखो, किसी बात को बोलते हुए कॉन्फिडेंस रखो, स्ट्रोंगली बोलो, सच बोलो। सबसे बड़ी बात है कि वर्बल Communication के अंदर जब भी बातचीत करते हो, अगर सच होता है ना आपकी कोई भी बात, आप कॉन्फिडेंट से बोल सकते हो, स्ट्रॉन्ग वॉइस से बोल सकते हो। तो ये टिप्स हैं आपकी, टिप्स हैं किसके लिए कि जब भी वर्बल Communication करते हो तो कैसे आपको बोलना है, सामने वाला बंदा कैसे आपके ऊपर ट्रस्ट कर ले कि आप सच बोल रहे हो। Be be an active and good listener to grow as a communicator, कि जब भी आप कम्युनिकेटर करते हो ना तो आप एक अच्छे श्रोता बनो, लिसनर बनो। श्रोता लिसनर को बोला जाता सुनने वाले बंदे को, तभी आप उसका आंसर कर पाओगे ना अच्छे से। जब आप किसी की बात ही ना सुनोगे, किसी का रीजन ही ना सुनोगे, सामने वाला बंदा बोल रहा है यार उसको सुनो, अंडरस्टैंड करो। सबसे बड़ी बात Communication के, मैंने जब कल आपको Communication का मीनिंग समझाया था उसके अंदर एक ही बात बोली थी कि Communication होता क्या है। Communication के अंदर एक बंदा आइडिया लेकर बैठे अपना।
अगर उसका आइडिया सुनोगे, वो वर्बल करेगा आपके साथ, चाहे वीडियो कॉल करे, रिटर्न करे, उसका आइडिया सुनोगे, उसके बाद उसके ऊपर अपना क्या करोगे, दिमाग लगाओगे, उसको अंडरस्टैंड करोगे और उसके बाद वो फीडबैक है वापिस उसी बंदे तक पहुंचाओगे। इतनी ही बात बोली जाती है Communcation के लिए, ठीक है। लेकिन उसके लिए अगर आपने किसी के ऊपर कोई भी ऑब्जर्वेशन करनी है या कुछ भी करना है तो सबसे पहले उस बंदे को अंडरस्टैंड करो, ठीक है, तभी आप एक गुड लिसनर बन जा, बन सकते हो। और गुड लिसनर के बारे में आपको बता ही दिया था पीछे कि जो Communcation होता है ना, विदाउट एक लिसनिंग Communcation के बिना, इफेक्टिव लिसनिंग या क्रिटिकल लिसनिंग के बिना हमारा कोई भी गुड Communcation नहीं हो सकता। तो अपने अंदर ग्रो करो इस चीज को, अपने अंदर ग्रोथ करो इस चीज की कि आप किसी चीज को पहले अच्छे तरीके से सुनो, एक्टिव लिसनिंग करो, अपनी एक्टिव लिसनर बनो, तभी आप ऐसे आगे कामयाब हो सकते हो। उसके बाद avoid pause and fill filler word, ठीक है। आप ऐसी चीजों के ऊपर क्या कर दो, मतलब ऐसी चीजों को रोक दो जो चीजें क्या करती है किसी भी तरीके से, मतलब आप बिना किसी बात के, मतलब उस चीज का कोई मतलब नहीं बनता, उस चीज का कोई मतलब नहीं बनता। आप अगर मान लो दो पर्सन है, आपके साथ भी हुआ होगा कई, कई बार लाइफ के अंदर, ठीक है, कई बार दोनों का मूड नहीं होता बात करने का, या आप आपस में बात करना ही नहीं चाहते, दोस्ती खत्म करना चाहते हो, ठीक है, तो उन चीजों को रोक दो, वहीं पर पाउज कर दो, अवॉइड कर दो ऐसी चीजों को, ठीक है, कि आप बिना बात के जबरदस्ती किसी से बात करना चाहते हो। वर्बल की भी बात है, रिटर्न की भी बात है, चाहे मैसेज की बात है, ठीक है, किसी भी चीज की है, स्नैपचैट की लगा लो, ठीक है। अगर कोई आपसे बात नहीं करना चाहता ना, तो जानबूझकर वहां पर फिल मत करो किसी चीज को, ठीक है, बिना बात के अपना समय बर्बाद मत करो। तो एक्टिव लिसनिंग और एक्टिव Communcation में यही बताया जाता है कि अगर आप कम्युनिकेट कर रहे हो ना, बिना बात के बीच में मत घुसेड़ो। अगर नहीं पता ना, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछता हूं मैं, अगर नहीं पता तो सीधा नो लिख दो, बात खत्म, बिना बात के उसको फिल करने की कोशिश मत करो। हाँ, आप ऐसा करो कि अगर बिल्कुल नहीं पता, ठीक है, नो लिख दो, नहीं तो अपने कॉन्फिडेंस में भी रहो। ये भी बात बोली है कि आप ट्राई तो कर सकते हो ना, तो do not use the wrong word, हाँ ठीक है ना, गलत वर्ड यूज करके या बिना बात के फोर्सफुली बात मत करो, वही बात यहां पर लिखी गई है। यहाँ जो मैंने पीछे बताया था, जो ऐसा ही था ना कुछ, यही था क्या, जो एक्शन वर्ड, जैग्रोन, हाँ यही था, यही था, जैग्रोन वर्ड यूज मत करो, डिफिकल्ट वर्ड, वही रबस्ट वाली बात बताई है यार मैंने, वही बात है, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं। आगे ना मैं सोच रहा हूं यहीं आपको करवा देता हूं कि मुझे स्लाइडें दोबारा ऐड करनी पड़ेंगी, यहीं बता देता हूं आपको, और मैंने लिखा हुआ है सारा कुछ।
तो आपको बता देता हूं ओरल Communcation है, इसकी लिमिटेशन क्या होती है, एडवांटेज क्या होती है। मैं भूल गया था स्लाइडें लगानी, पर अभी यहां समझा देता हूं आपको। ओरल Communcation की बात करते हैं, ठीक है, Communcation की बात करते हैं। उस टाइम पर हमारे पास कौन कौन सी एडवांटेज हो सकती है, आप भी बताओगे तो थोड़ा हेल्प हो जाएगी, सब लोग अच्छे से सीख पाओगे, ठीक है। यहां लाइन लगा देते हैं, ये तो हमारी क्या होगी, मेरिट्स होगी, ये एडवांटेज होगी, सॉरी डिसमेरिट होगी, ठीक है, ये होगी हमारी एडवांटेज, ठीक है, ऐसे ही लिख देते हैं, बहुत है इतना तो, ठीक है। अगर बात करते हैं, चलो एक एक करके बताना। फास्ट Communcation, ठीक है, ये नंबर वन पे बात करते हैं किसकी, फास्ट Communcation होता है, ठीक है। नंबर दो पे बात करते हैं क्विक फीडबैक की, ठीक है। और नंबर तीन पे बात करते हैं किसकी, सेव टाइम। लिखने में जाता है ना इतना टाइम, पीडीएफ बनाते रहो, पांच पांच घंटे लगाओ, अगर ऐसे मैं करने लग जाऊं ऐसे तो बहुत फायदा हो जाएगा मेरे टाइम का भी। इजीली अंडरस्टैंड, बिल्कुल, क्योंकि अगर आप फेस टू फेस Communication करते हो तो इजी टू अंडरस्टैंड हो जाता है, तो इजीली आप क्या कर सकते हो, समझ सकते हो। इसको लिखता रहो, लिखते रहो, easy to understand, easy to understand any message जो भी आपको मिल रहा है। नंबर पांच पे बात करते हैं किसकी, सेव मनी, ठीक है। मुंह से बोलना है, बिल तो नहीं आता, बिल तो नहीं आता, क्या आता है किसी का। आगे यहां भी डाल देते हैं एक लाइन और यहां भी लिखना स्टार्ट कर देते हैं। मोर फोर्सफुल होती है ये, मोर क्या होती है, फोर्सफुल। अगर किसी बंदे ने आपको मोटिवेशन कर दिया, ठीक है, एक्सप्रेस द, हाँ फीलिंग वगैरह और एफर्ट आल्सो, हाँ जी हाँ जी, देखो मोर फोर्सफुल सुन लो अब, मोर फोर्सफुल, ठीक है। अभी बहुत सारे बच्चों ने बता दिया एक्सप्रेशन के बारे में, जिसको जिसको पता लगता है बताते जाओ। मोर फोर्सफुल क्या होती है, मैंने आपको बोल करके मेरी टोन के द्वारा, मेरे फेशियल एक्सप्रेशन के द्वारा आप देखते रहोगे, नोट करते रहोगे, फेस टू फेस Communication करेंगे जब, उस टाइम पर मोर फोर्सफुल कैसे हो सकती है कि मैंने आपको मोटिवेट कर दिया तो आप वैसा काम करना स्टार्ट कर दोगे मेरी टोन के जरिए, ठीक है। तो वो सारी बातें इसके अंदर आती हैं। और क्या बातें आती हैं, कन्वे the shades, ठीक है, वो भी आ सकता है, इमीडिएट फीडबैक आ सकता है, या आ सकता है इमीडिएट, इमीडिएट क्लैरिफिकेशन, क्लैरिफिकेशन, ठीक है। साथ के साथ बात क्लियर करो, जो बात बोली आपके सामने कोई भी बंदे ने क्वेश्चन किया है, कैन बी इनफॉर्मल, ठीक है, फॉर्मल के साथ साथ इनफॉर्मल Communication भी हो सकता है, वर्बल Communication, ठीक है। और क्या हो सकता है, प्री प्लान एंड अनप्लान, ठीक है, स्ट्रक्चर्ड या अनस्ट्रक्चर्ड लिख लेना, कुछ भी लिख लेना, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आप इसका, अ, अपने तरीके से यूज कर सकते हो। More effective, more effective, more effective आई नहीं आएगा, more effective, uh, with group, groups and family, ठीक है, अपने मोर इफेक्टिव हो सकता है आपकी फैमिली के लिए, अ, उनसे बातचीत करते हो, जो जो बातें पीछे पड़ी है ना आप लोगों ने यहाँ पर, ये ना मैं लिख करके डाल दूँगा सारी की सारी चीजें ताकि मुझे पता लग जाए आपने ये बातें बताई है ना, मैं इनको सेव ही रहने दूँगा, बाद में इनको टाइप करके लिख दूँगा, ठीक है। हाँ, जो भी एक्स्ट्रा फालतू के वर्ड होते हैं ना, अ, जो हमें समझ नहीं लगते, जो कौन से हो सकते हैं यहाँ लिख देते हैं, जैक जैकग्रॉन वर्ड होते हैं ना, उनको इजीली एक्सप्लेन कर सकते हो, इजीली एक्सप्लेन कर सकते हो, इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अब बात करते हैं डिसएडवांटेज की। अब किसकी बात करते हैं, डिसएडवांटेज की। It unsuitable for lengthy message, ठीक है, अनसुटेबल फॉर लेंथी मैसेज, ठीक है, लेंथ वाला मैसेज है, जैसे मैंने बोल दिया कि मैं पाँच घंटे पढ़ाऊँगा आपको, ठीक है, आप भी बोर होगे, मैं भी बोर हो जाऊँगा, ठीक है, पर मैं पढ़ाऊँगा क्योंकि आपका एग्जाम नजदीक आ गया, पाँच घंटे तो कोई ज्यादा नहीं है, ठीक है, ऐसा ना हो कि पूरी किताब हो। Easy way to convey your message to other, हाँ वही बात है कि आप इजी मैसेज को बता सकते हो। या एक और लिख देता हूँ मैं, आ, क्या लिखूं, कन्वेज शेड ऑफ मीनिंग, ठीक है, किसी मीनिंग को समझाने के लिए जो बात उन्होंने बोली थी ऊपर, ठीक है, वेगूज वर्ड के लिए। उसके बाद बताओ भी, नो लीगल एविडेंस, ठीक है, एविडेंस तो नहीं होता, मैंने कुछ भी बोल दिया, अगर रिकॉर्डिंग वीडियो है तो ठीक है, रिकॉर्डिंग के बिना आपके पास कोई एविडेंस है, अगला बंदा मुकर जाएगा मैंने तो बोला ही नहीं, ठीक है, वो चीज हो सकती है। Not easy to fix responsibility, ठीक है, not easy to fix responsibility, ठीक है, इसको समझ लेना, रिस्पॉन्सिबिलिटी है in case of misunderstanding, misunderstanding, ठीक है। समथिंग हर्ट अदर फीलिंग, हाँ बिल्कुल किसी की फीलिंग को हर्ट कर सकते हो आप बोलकर, सम टाइम्स हर्ट अदर फीलिंग, ठीक है। वेरियस लैंग्वेज, वेरियस लैंग्वेज तो नहीं आएगा इसके अंदर, वेरियस लैंग्वेज कैसे आ जाएगा बताना मुझे। Message can not be, uh, retained for long time, ठीक है, message can not be retained या स्टोरेज, स्टोर, अ, क्या बताया था मैंने, for long time, for long time. लिखते रहो साथ के साथ ये चीजें, मैं डाल भी दूंगा। और क्या बोल रहा है, अ, बर्नाली ने बोला है some time, uh, may be understandable to other, हाँ हो सकता है, ठीक है, some time may be not understandable, some time. देखो कितना फायदा हो रहा है ना, तभी मैंने नहीं लिखा था ये एडवांटेज वगैरह, लिखने को तो मैं भी डाल देता, तो मैंने सोचा बाद में स्लाइड बनाएंगे। बी अंडरस्टैंडेबल, ठीक है। और कहाँ लिखें आगे, एक पेज और लें। Some time person not actively listening message, हाँ वेस्ट हो जाता आपका टाइम, ठीक है, एक्टिव लिसनिंग नहीं कर सकते हो। मैं दो तीन पेज और ले लेता हूँ, इनको कीप रखता हूँ एक टाइम। तो यहाँ पर दो तीन स्लाइड और ले लेते हैं साथ ही साथ, और उसके बाद लिख देते हैं जो भी आपका आएगा, ठीक है। अब बोलते जाओ और देखो कितना फायदा हो रहा है। हाँ लैंग्वेज बैरियर हो सकता है, यहाँ लिख देते हैं लैंग्वेज बैरियर, ठीक है, लैंग्वेज बैरियर हो सकता है। अ, as, as a time present होना पड़ता है, एट अ टाइम presence is compulsory, ठीक है, एज ए टाइम आपको कंपल्सरी रहना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आ, आ, क्या हो जाता है, great greater chance of misunderstanding, ठीक है, greater chance, no time, time तो फिक्स कर सकते हैं बच्चे, टाइम तो फिक्स हो सकता है, ठीक है, लैंग्वेज बैरियर हो सकता है, टाइम इसके अंदर हो सकता है फिक्स, क्योंकि आप ओ, बस बस बहुत हो गए भाई, बहुत हो गए हैं, ठीक है, इतने काफी हैं। मैं भी आपको लिमिटेशन है, मैं सारी की सारी बना दूंगा, इतने काफी हैं, ठीक है, इतने लिमिटेशन काफी हैं। आपका दिमाग काम करने लग गया ना, कैसे लिमिटेशन निकाल सकते हैं अगर कुछ पूछा गया तो। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इतना काफी, आगे बढ़ते हैं। देखो रिटन Communcation की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, रिटन Communcation की। ये भी किसके अंदर आता है, वर्बल Communcation के अंदर इसको इंक्लूड किया जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर वर्ड वगैरह होते हैं जो आपके सामने पेश किए जाते हैं। Written communication is the way of communicating information either write और टाइप और प्रिंट समथिंग सिंबल्स। इसके अंदर writing, typing, printing, symbol, logo, letter, memo, email, chart, सब कुछ इसके अंदर आ जाता है, जिसके द्वारा it is important way of communication as provide a record, record की गई इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड कर सकता है। जैसे मेरी यूट्यूब की वीडियो आपको मिल जाती है, पीडीएफ मिल जाती हैं, ये सारी आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती हैं, ठीक है। ऑल से ज्यादा बेटर है, ऑल से ज्यादा बेटर है। This form of communication is commonly used to share information through the pamphlets, logos हो सकते हैं आपके, letter, memo, chart and writing, typing, printing, paper, कुछ भी एक्सेट्रा हो सकता है। This type communication can be also personal और इम्पर्सनल हो सकता है, प्रोफेशनल भी हो सकता है, ठीक है जी। इसके लिए कौन-कौन सी टिप्स हैं आपके सामने? Written communication should be simple and clear. आपका जो रिटन Communcation है वो एकदम सिंपल एंड क्लियर होना चाहिए। Be careful about the tone in which you, जो भी आप टोन समझाना चाहते हो लिख करके उसको बताओगे ना, जो भी आप टोन समझाना चाहते हो, जिस भी वर्ड को बताना चाहते हो, उसकी हेडलाइन बनाओ, भाई मैं रिटन Communcation करवा रहा हूं, इसके ऊपर क्लास है, ठीक है, इसको अच्छे से समझ लो, ठीक है, इसको अच्छे से समझ लो, इसके ऊपर ही हमारा काम चलेगा आगे। तो वो बात है कि आप क्लियरली रिप्लाई करो, you reply when you are doing communication in written form, ठीक है। आपको भी हमेशा जब भी करते हो ना, अपने स्वरों का ध्यान रखो, ठीक है। टोन का मतलब अपने स्वर, जो शब्द लिख रहे हो, ठीक है, वो इसके अंदर आ सकता है। जो भी आप वर्ड लिख रहे हो, ठीक है, वो इसके अंदर आ सकता है, ठीक है, वर्ड भी यहाँ पर आ सकता है कि जो आप वर्ड लिख रहे हो उसको क्लैरिफाई करके लिखो, सिंपल एंड एकदम क्रिस्प वे के अंदर लिखो, ठीक है। Take time to review the test you have written before finally send. आप ना जब भी कुछ लिखते हो, ठीक है, एक बार पढ़ लो, जो भी लेटर लिख रहे हो ना, कहीं दूसरी सहेली का नाम लिख दो लेटर के ऊपर और बोले यार ये किसको लिख रहा था और किसका नाम लिखा गया। तो सबसे पहले जब भी आप कोई लेटर लिख रहे हो, किसी सज्जन मित्र को कोई लेटर लिख रहे हो कुछ भी, तो आप एक बार पूरा लिखने के बाद चेक कर लो। चेक करोगे तो आपके लिए वो चीज फायदेमंद रहेगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी। पहले रिसीवर को भेजने से पहले उसको अच्छे तरीके से उसकी समीक्षा करो, उसका रिव्यू करो कि भाई जो मैंने चीज लिखी है वो सही लिखी है, किसी भी तरीके की कोई मिस्टेक तो नहीं है, या मैंने कोई भी, अगर मैंने पांच हजार डालने थे, ठीक है, वहां पर पांच सौ डाल रखे हैं या पचास हजार डाल रखे हैं, वो चीजें आप पहले ही चेक कर लोगे जब सेंड करोगे। ये एक अच्छा टिप्स है आपके लिए, स्किल है रिटन Communcation की। Keep a notes of what you are find interesting और इफेक्टिव और enjoyable to improve upon your writing skill. जब भी आप कुछ भी लिख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि इसके अंदर जो रिटन Communcation होता है उसके अंदर बहुत ही अच्छी बात ये है कि अगर आप अपना रिटन Communcation है उसको इंप्रूव करना चाहते हो ना, तो आप वो चीजें देखो, जैसे मैंने बोल दिया ना कि स्ट्रॉन्ग की जगह पर मैंने क्या लिख दिया, स्ट्रॉन्ग की जगह पर मैंने लिख दिया था क्या कि आपको रोबस्ट लिख दिया, ठीक है। अब ये चीज आप याद रखना, कल को अगर आपने माइटी भी लिख सकता था, माइटी शक्तिशाली, ठीक है ना, और भी बहुत सारे वर्ड आ सकते हैं, पावरफुल लिख सकता था, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। वही बात है कि इंटरेस्टिंग चीजें फाइंड आउट करो। जब भी आप लिखते हो ना तो ऐसी प्रभावी चीजें लगाओ कि बंदा सामने से देखे। अगर वैसे देखो सिमरन बैठी है यहाँ पर, सिमरन अग्रवाल, उन्होंने बोला कि मैंने साथ ही साथ डिक्शनरी किया, डिक्शनरी किया मतलब आपने नई चीज सीखी, क्यों? क्योंकि आप चाहते हो कि मेरे को भी आए यार ये वर्ड का मतलब क्या है। तो यही बात है कि इफेक्टिव वर्ड डालो थोड़े, ठीक है, ऐसे भी फालतू के वर्ड मत डाल देना कि जिनका कभी डिक्शनरी में भी जिक्र ना किया हो, अपने खुद के वर्ड बना के डाल रहे हो, वैसा काम भी आपको नहीं करना होता। उसके बाद देखो ये सेम ही है ना, ये देखो मैंने चेक नहीं किया, मेरे से गलती होगी, रिटन Communcation में होगी ना गलती, ठीक है ना। ये देखो दो गलतियां मेरे से हो गई हैं, लेकिन आगे मैंने सुधार रखी है वो गलती, ठीक है। यहाँ देखो सेम टू सेम, चलो कोई बात नहीं, यहां से पढ़ो, यहां से विजुअल Communcation की बात है, ठीक है। विजुअल Communcation की अब वो मैं डिलीट करके वो डाल दूंगा दूसरी स्लाइड है जो आपके इंपॉर्टेंट है। रिटर्न का देखें, रिटन Communcation के क्या क्या फायदे नुकसान हो सकते हैं, पीछे चलते हैं, यहाँ यहां से लिखना स्टार्ट करते हैं रिटर्न के।
ठीक है, क्लास इंटरेस्टिंग है, सब लोग कमेंट करके फीडबैक देना एक बार, उसके बाद देखते हैं रिटर्न का क्या हो सकता है। ठीक है, यहाँ लिख देते हैं ऊपर रिटर्न Communcation, ठीक है, रिटर्न Communcation. सबसे पहले इसके एडवांटेज देखो, एज ए वर्ड यूज करो जो इंटरेस्टिंग हो और मीनिंगफुल हो और Communcation को इफेक्टिव बनाए। बिल्कुल सही बात बोली है सिमरन आपने। जी sir, I was my first class enjoyed. ठीक है, कोई बात नहीं, ऐसे ही मिलने वाली है सारी क्लासेस। आप अभी टीचिंग के आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है, और ग्रुप्स में भी ऐड करना है आपको। यस, इंटरेस्टिंग है तो बस इंटरेस्टिंग है। अभी रिटर्न की बात करते हैं, रिटर्न के नंबर वन पे बात करते हैं, बोलो क्या आ सकता है। ठीक है, एक्यूरेट। ठीक है, यहाँ पहली बात हम लोगों ने क्या पढ़ी थी, यहाँ पर सिंपल एंड क्लियर। ठीक है, simple and clear, simple and clear, simple and clear हो। नंबर दो पे बात करते हैं किसकी, प्रिसाइज हो। ठीक है, इतने ही वर्ड के अंदर लिखा हो कि आपका एकदम ब्रीफली समझ आए सबको, ऐसा ना हो कि पूरी एक चीज पे लेसन लिख के रख दो। लीगल आपके एविडेंस मिल जाते हैं, ठीक है, लीगल एविडेंस आपको मिल जाते हैं, लीगल, ठीक है, लीगल आपको एविडेंस आपके मिल जाते हैं। उसके बाद नंबर चार पे बात करते हैं इफेक्टिव एंड मीनिंगफुल। ये तो नहीं आएगा ना, इफेक्टिव एंड मीनिंगफुल कैसे है, वो तो कोई भी Communcation हो सकता है ना, मीनिंगफुल हो सकता है, लेकिन थोड़ा बना के लिखो ना, कोई इफेक्टिव लगे लिखा हुआ आ सकता है। उसके बाद बात कर सकते हो परमानेंट की, परमानेंट, ठीक है, परमानेंट की बात कर सकते हो। परमानेंट के ऊपर किस चीज की है कि आप जो भी लिखते हो परमानेंट, वो चीज आपके पास प्रूफ के रूप में भी रहती है, लीगल एविडेंस के रूप में भी रहती है, और लीगल डॉक्यूमेंट आपका बन जाता है, और साथ में फ्यूचर में आने वाले काम, आ, मतलब आने वाले काम में होता है। ठीक है, और ट्रस्ट वर्दी भी कैसे हो सकती है, ट्रस्ट तो मतलब क्या ही करें यार, किसी के ऊपर कुछ भी लिख के दे दे बंदा, ठीक है, मुकर भी सकता है ना उस चीज से, जो बड़े बड़े लोग मुकर जाते हैं लेटर देने के बाद <laughs> तो वो बातें नहीं आ सकती। और can be reach large number of people stimulate, हाँ सही बात है, लार्ज नंबर ऑफ पीपल तक पहुंचा सकते हो अपनी ये चीज को, मतलब आपने लार्ज, ठीक है, लार्ज नंबर तक आप पहुंचा सकते हो इस चीज को, लार्ज नंबर ऑफ पीपल उनके तक ये चीज पहुंचा सकते हो। बट सर एक प्रूफ तो होता है ना रिटर्न में, अरे प्रूफ तो होता है ना, ट्रस्टवर्दी थोड़ी, मतलब किसी भी चीज के लिए गलत प्रूफ मिल जाए।
वो ट्रस्टवर्दी थोड़ी होगा आपके लिए, सबके लिए समान होना चाहिए ये बात, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं किस चीज की, help to fix, help to fix responsibility, responsibility, ठीक है, समझ लेना इसको, रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे हेल्प करती है आपकी ये फिक्स करने के अंदर, पता है आपको कैसे करती है कि आपने कोई भी ड्यूटी लिख के दे दी उसके ऊपर कि इतने से इतने आपकी ड्यूटी है, आपका काम ये है, यहाँ पर संभालना है, कल को बंदा उससे मुकर नहीं सकता, ठीक है। वही बात यहाँ पर बताई गई है। अब बात करते हैं किसकी, डिसएडवांटेज की। नंबर वन पे क्या आ जाएगा, टाइम कंज्यूमिंग। नंबर टू पे आ जाएगा टाइम कंज्यूमिंग और मनी कंज्यूमिंग, ठीक है, यहाँ पर मनी कंज्यूमिंग लिख देते हैं, ठीक है, कॉस्टली लिख देते हैं, ठीक है। नंबर तीन पे किसकी बात करते हैं आगे, लार्ज ऑडियंस कवर भी हो सकते हैं, हाँ लार्ज, वो मैंने लिख दिया यहाँ पर, लार्ज पीपल कवर हो सकते हैं। मोर इफेक्टिव नीड, हाँ more efforts, need to more efforts, ऐसे लिख दो। ओ तेरे को सारे ही चले गए, नहीं आएगा अब, ठीक है, चलो वो रिकॉर्ड तो हो गया होगा, मैं उससे देख लूंगा। तो यहाँ पर लिख देते हैं more need to more efforts, need to more efforts, ठीक है, मोर मोर एफर्ट्स की नीड होती है, एक्सपेंसिव हो सकती है, और क्या हो सकती है, आ, हाँ वहां एक चीज लिखी थी, quickly, quick clarification not possible, not possible, ठीक है जी। लेट एंड ले रिस्पॉन्स, हाँ not quick response, costly expensive एक ही चीज होगी, हाँ वही बात है ना, वही तो मैंने वो लगाया था ना बीच में स्लैश लगाया था, मोर कॉस्टली एंड एक, एक ही चीज है ना, मैंने स्लैश लगाया था देखना बीच में, ठीक है। और कुछ हो सकता है यहां तक समझ आया सबको, ठीक है। आगे आगे वो पढ़ लेते हैं, आगे वाला जो हमारा विजुअल वाला पढ़ रहे थे, ठीक है, विजुअल पढ़ रहे थे, ठीक है, ये विजुअल वाला ही था लेकिन यहाँ पर विजुअल लिखना था, चलो मैं ठीक कर दूंगा। ये रिटर्न वाला था, रिटर्न वाले दो ऐड हो गए हैं। देखो कई बार जल्दी जल्दी में गलतियां हो जाती हैं, तो देखो visual communication use image, drawing, sketch, chart, animation and video to convey information. Information का आदान प्रदान करने के लिए जब हम लोग image, drawing, sticker, chart, animation या किसी भी टेक्स्ट का जो सामने बोर्ड वगैरह होते हैं, टेम्पलेट होते हैं, वो भी चीजों का यूज इसके अंदर कर सकते हैं, जो चीज हमें दिखती हो, ठीक है, जो चीज क्या है, टेंजिबल है।
वो चीजों के इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है। साथ में human being are visual learner, जो ह्यूमन बीइंग है ना वो आपका एक तरीके का जो हम लोग हैं वो विजुअल लर्नर हैं। आपको पता है जो चीज आप देखते हो उससे ज्यादा सीखते हो, पता है आपको जो चीजें आप देखते हो। इस, इस स्लाइड को ना मैं बहुत मतलब थोड़ा सा और कर दूंगा, पीडीएफ देखोगे आपको ज्यादा समझ आएगा। दे हैव द मतलब रिमार्केबल आएगा इसके अंदर, remarkable ability to grasp ideas and information in the form of visual. ठीक है, आप लोग क्या करते हो, जो भी सूचना वगैरह लेते हो, जितनी इंफॉर्मेशन आइडिया है आप उसको रिमार्केबल किस तरीके से करते हो, आपकी एबिलिटी किस तरीके से काम करती है कि वो विजुअल फॉर्म में हो। ठीक है, आप एक क्या हो, विजुअल लर्नर हो और सारी चीजें अगर आपको दिखाई जाए तो वहां से सीख लोगे आप सारी की सारी चीजें। स्लाइड दिखा रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, यहां से सीख सकते हो। This form of communication is generally use to professional level. ज्यादातर इसको प्रोफेशनल लेवल के ऊपर यूज किया जाता है जब आप बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशन करते हो। जिस तरीके से हमारा प्रोफेशनल तरीके से एक प्रेजेंटेशन चल रहा है, आपको पूरे का पूरा यूजीसी नेट का आ, मतलब सिलेबस कवर करवा रहा हूं, वहां पर इसको यूज किया जाएगा। Work place to provide appropriate information, जो आपका वर्क प्लेस होता है ना, वर्क प्लेस होता है जिसके आसपास रहकर इन्वायरमेंट की बात करते हो, वो भी विजुअल Communcation के अंदर थोड़ा आपको इंफॉर्मेशन देता है। उसके अंदर आपका रिटर्न हो सकता है, वर्क प्लेस मतलब जिस ऑफिस में आप काम कर रहे हो, प्रेजेंटेशन दे रहे हो, वो चीजें आपको अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन रीडर रिटर्न और वर्बल Communcation को मिलाकर के विजुअल Communcation बना करके ऑडियो विजुअल बना करके पेश कर दी जा सकती है आपके सामने। ठीक है, इसके लिए कौन कौन सी टिप्स हो सकती हैं, इसके लिए कौन कौन सी टिप्स आपकी हो सकती हैं, इसके लिए आपकी टिप्स हो सकती हैं include visual that can be clearly understand, आपका क्लियरली और इजीली अंडरस्टैंड हो, जो आपका ऑडियंस है वो आसानी से उस चीज को क्लियर समझ सके। ठीक है, उसके बाद इसके अंदर क्या क्या चीजें और आ सकती हैं, इसके अंदर आ सकती हैं कि आप ग्राफ लगाओ, ठीक है, डेमोग्राफिक डाटा है उसके लिए आप कोई ना कोई ग्राफ दो, ठीक है, पाई चार्ट लगा दो, ठीक है, ये मतलब डायग्राम ऐसे ऐसे लगा दो, जो भी आपके अलग अलग तरीके के जो भी आपके डायग्राम है वो डाटा प्रेजेंट करने के लिए लगा सकते हो। ठीक है, always have to opinion third party before present the your target target audience. ये क्या होता है कि आप हमेशा यहाँ क्या करते हो कि अपनी टारगेट ऑडियंस के लिए कुछ ना कुछ चीजें पेश कर देते हो, थर्ड पार्टी भी प्रेजेंट कर सकती है ये चीजें। जैसे आप एडवर्टाइजमेंट करवा देते हो अपने लिए, ठीक है, विजुअल दिखा देना, कहीं पर पेंटिंग करवा देते हो अपने किसी चीज की, वो चीजें इसके अंदर आ सकती हैं, आप करवा सकते हो एडवर्टाइजमेंट वगैरह भी। Double check The validity of the data you are going to the present. जब आप डबल वैलिडिटी चेक कैसे करते हो, जब भी आप कोई डायग्राम बनाते हो, ठीक है, किसी ना किसी तरीके का बाई चार्ट है, बार चार्ट है, जो भी आप बना रहे हो, ठीक है, जब भी आप डाटा प्रेजेंट करते हो तो आपका डबल चेक हो जाता है कि जब आप इसके अंदर बनाने के लिए वैल्यू डालोगे ना, कोई डायग्राम बनाने के लिए, इमेज डालने के लिए, तो आपका डबल वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो आप उसके ऊपर एक तो रिलायबल होगा और आप उसके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हो, ठीक है। और verbal communication around to us it you की यूबिक्विट्स हो सकती हैं, मतलब जो भी होता है ना सर्वव्यापक होता है, हमारे चारों ओर का दृश्य है ना, उसको वर्बल Communcation बोला जा सकता है, ठीक है। उसके बाद नॉन वर्बल Communcation है, ठीक है, दो मिनट रह गए हैं, अभी करवा दूं ये भी नॉन वर्बल Communcation या कल की क्लास में। आज की क्लास का टाइम वैसे हो चुका है, दो बज के सतारह मिनट ही हुए हैं, चलो अभी करवा देता हूँ, इसको रिज्वाइन कर लो, नॉन वर्बल Communcation, और साथ में ये बस ये ये रह गई हैं, दो स्लाइडें रह गई हैं, करवा ही देता हूँ यार, ठीक है। एक बार रिज्वाइन कर लो, सब लोग रिज्वाइन कर लो, आज का तो खत्म कर देते हैं फंडा इस, ठीक है जी। अब यहाँ से नॉन वर्बल से स्टार्ट कर लेते हैं। नॉन वर्बल क्या होता है, तो बस थोड़ा सा ध्यान रखो, बस थोड़ा सा ही काम है हमारा, अभी ज्यादा नहीं रह गया, बस थोड़ा सा रह गया, थोड़ा सा करके फिर चलते हैं, ठीक है। उसके बाद कल हम इसको अच्छे से थोड़ा और मैं इसके अंदर पिक्चर वगैरह लगा दूंगा, तो लगाकर इसको अच्छे से प्रेजेंट कर देंगे। देखो नॉन वर्बल Communcation की बात करते हैं। देखो हमने तीन Communcation अब तक पढ़ लिए हैं। वर्बल Communcation क्या होता है, ठीक है, उसके अंदर दो टाइप हम लोगों ने कर लिए हैं, ओरल कर लिया, रिटन कर लिया, उसके बाद विजुअल कर लिया। अब नॉन वर्बल की बारी है, नॉन वर्बल कर लेते हैं। छह Communcation मैंने पढ़ाए थे आपको, कौन कौन से पढ़ाए थे छह Communcation? ये वाले, ठीक है, ये वाले पढ़ाए थे। रिटन हो गया है, मौखिक जिसको ऑडियो वीडियो विजुअल बोला जाता है वो हो गया, दृश्य विजुअल हो गया है, सुनने वाला एक्टिव लिसनिंग वाला है वो भी मैंने समझा दिया था। गैर Communcation मतलब जो अब हम लोग करेंगे, ठीक है, जो अब नॉन वर्बल Communcation हम करने वाले हैं, ठीक है। नॉन वर्बल Communcation क्या होता है? Non verbal communication is the communication use using body language, facial expression use करते हो एंड गेस्चर टू कन्वे, ठीक है। आप इसके अंदर शारीरिक भाषा का प्रयोग करते हो, हाव भाव का देखते हो कि आपका फेस कैसा काम कर रहा है, साथ में बॉडी लैंग्वेज के गेस्चर पोस्चर हैं, आपको समझा रहा हूं उस तरीके से आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है सारी की सारी आपको इंफॉर्मेशन देती है। Non verbal communication is help to the try to understand the जो आपकी फीलिंग होती है, थॉट्स होते हैं, उनको समझाने के लिए, ठीक है। अगर आप बोल रहे हो ना, अगर आप बोल भी रहे हो तो बोलने के साथ साथ आपको नॉन वर्बल Communcation चलता रहता है आपका, ठीक है। आप किस तरीके से फीलिंग प्रेजेंट कर रहे हो, किस तरीके से, ठीक है। This type communication is the intentional और अनइंटेंशनल, जानबूझकर भी हो सकता है। जब आप।
अपने मम्मी पापा के आगे रो करके पैसे मांग लेते हो, मम्मी पापा बोल देते हैं चलो बेटे को फोन चाहिए तो दे देते हैं, चलो ठीक है, ठीक है, वो इंटेंशनली हो जाता है। नॉन इंटेंशनल कौन सा हो जाता है? नॉन इंटेंशन के अंदर आ जाता है जब आप खुद मतलब जैसे किसी की डेथ हो जाती है, ठीक है, आप रोने लग जाते हो, तो उस टाइम पर या आपके आपको कोई गिफ्ट मिल जाता है, ठीक है, जैसे मैं खुश हो जाता हूँ कि यार बच्चे इतना सोच रहे हैं, इतना मतलब इतने भरकम गिफ्ट दे रहे हैं, तो वहां पर मेरे अंदर से जो फीलिंग आती है, जिस जब मैं वो प्रेजेंट करता हूँ ना, that is called the non verbal communication. इसके अंदर कौन कौन सी टिप्स हो सकती हैं वो देख लो, ठीक है। If you find certain gesture, आपको कुछ विशेष स्थिति के अंदर, विशेष जो सिचुएशन होती है, सर्टेन सिचुएशन के अंदर आप एक तरीके का सर्टेन गेस्चर, फेशियल एंड जो आपका बॉडी लैंग्वेज होता है वो आपकी बेनिफिट रहती है, वो आपके जो नॉन वर्बल Communication है उसको इंप्रूव करती है। जैसे कि मान लो अगर दुख होता है तो आप सैड हो जाते हो, ठीक है, अगर आपको मान लो किसी भी तरीके की कोई भी सैडनेस है, दुख है आपको, तो आप क्या हो जाते हो उस टाइम पर आप सैड हो जाते हो। लेकिन जब आप खुश होते हो ना, उसी तरीके से आप कर, क्या कर देते हो, एकदम खुश हो जाते हो, ठीक है ना। अब देख लो आप, आपका मुंह कैसा है, तो ए नंबर वाला है या बी नंबर वाला है, आप वो भी देख लेना, ठीक है, कैसे रहते हो आप। तो वही बात है कि जब आप खुश होते हो तो किस तरीके का फेस बनाते हो, जब दुखी होते हो तो एक सर्टेन सिचुएशन के अंदर, एक विशेष स्थिति के अंदर जो भी आपका फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं, गेस्चर होता है, पोस्चर होता है, बॉडी लैंग्वेज होती है, उन सारी चीज को इसके अंदर क्या किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है, उसको ही बोला जाता है non verbal communication. Be self aware, ठीक है, बी सेल्फ, हमें खुद से आत्म जागरूकता रखनी है, अपने खुद से अवेयर रखना है about your body, so that when you experience a certain जो आपके इमोशन होते हैं उनके लिए आप मतलब आपको एक्सटर्नल प्रेजेंटेशन करनी है ना। अगर कोई भी शारीरिक रूप से बॉडी लैंग्वेज, फिजिकल लैंग्वेज आपको यूज करनी है तो उसके लिए आप पहले से कुछ ना कुछ सीखो, ठीक है, Communication को अच्छा कर सकते हो और साथ के साथ कंट्रोल भी करना सीखो, ठीक है। साथ ही साथ जो Communication होता है, नॉन वर्बल Communication है, उसके अंदर जो अपने इमोशन है, ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी किसी के आगे भी रो दिया है, ऐसा थोड़ी होता है, पागल है क्या, ठीक है, ये सारी की सारी बातें हैं। उसके बाद make an efforts to display positive body language, वही बात बोल रहा हूं कि भाई कुछ ना कुछ सीखो, पहले पॉजिटिव लैंग्वेज सीखो, सकारात्मक शारीरिक भाषा सीखो, जो आपको अलग अलग सिचुएशन के अंदर अलग अलग सेंस में क्या आएगी, काम आएगी। उसके बाद बात करते हैं कि कौन से चीज आपको बॉडी लैंग्वेज के टाइम पर करने चाहिए, ठीक है। ये बातें वैसे आप लोगों के पढ़ने की हैं, लेकिन फिर भी मैं पढ़ा देता हूं आपको, ये कहीं नहीं मिलेगी आपको, ठीक है।
डूज कौन से करते हैं, किन चीजों को करना है कि let confidence shine all around, ठीक है, all around you are through you, ठीक है। आप अपने चारों ओर से देखो, अगर आप देखना चाहते हो तो अपना आत्मविश्वास है उसको हाई करो जब भी आप बॉडी लैंग्वेज का यूज करते हो, ताकि so that the information you will, ठीक है, आप वहां से कोई ना कोई जानकारी मिल सके, ठीक है। अराउंड में आप अपने आसपास में एक्टिविटी को देखो, उसके थ्रू आप कम्युनिकेशन करते हो ना, तो आपको कुछ ना कुछ चीजें आसानी से सीखने को मिल जाती हैं, ठीक है। आ, आपको क्या मिल जाती हैं, आप कुछ ना कुछ कम्युनिकेट कोई ना कोई बंदा कर रहा होता है, जैसे कोई बंदा योगा कर रहा है, आप रास्ते में जा रहे हो तो आप देख लो उसको कि बंदा किस तरीके से एक्सरसाइज कर रहा है, वैसे करने लग जाओ अगर आप भी मोटे हो तो, ठीक है, अगर पतले हो तो फिर भी कर लो, कुछ नहीं जाता इससे, ठीक है। मेक योर एंट्री राइट, ठीक है, आप हमेशा जब भी कोई काम करते हो एंट्री आपकी राइट होनी चाहिए by being confident and calm. आप थोड़ा सा सहजता से काम लो, आत्मविश्वास से काम लो और थोड़ा मतलब शांति से रहो, ठीक है ना। पीसफुलनेस आपके अंदर होनी चाहिए अगर आप किसी भी तरीके की बॉडी लैंग्वेज, ऐसा ना हो कहीं लड़ाई हो जाके झपट लो एकदम से, वैसा काम आपको नहीं करना। वही बात यहां पर बताई गई है। उसके बाद give up firm but friendly handshake which show the respect. आप जब भी अपने दोस्तों के साथ मिलते हो या अपनी किसी फर्म के अंदर जिसमें बिजनेस कर रहे हो आप कहीं पर भी, वहां पर किसी भी तरीके का कोई भी काम कर रहे हो, वहां पर अगर आप किसी के साथ हैंडशेक करते हो ना, हाथ मिलाते हो, तो इसका प्रतीक है कि आप उस बंदे की, सामने वाले बंदे की थोड़ी इज्जत करते हो, ठीक है। उसको बुलाया, गुड मॉर्निंग बुलाया अपने बॉस को, वही बात इसके अंदर बोलेगी। Always maintain good eye contact which show a good level of engagement. आप सामने वाले बंदे को समझते हो, अच्छी स्थिति से जुड़े हुए हो, आपका उसके साथ अच्छा एंगेजमेंट है, तो उसके लिए आप अच्छे कम्युनिकेशन के लिए बॉडी लैंग्वेज के साथ साथ, ऑडियो के साथ साथ, ओरल के साथ साथ आई कॉन्टेक्ट भी बना के रखो। Use your hand correctly, gesture and posture. आप अच्छे तरीके से हाथों का सही उपयोग करो, अच्छे तरीके के इशारे करो, ठीक है ना। हाथों से गंदे तरीके के इशारे भी हो सकते हैं, अच्छे के भी हो सकते हैं, लेकिन जो लैंग्वेज, अगर आप बॉडी लैंग्वेज यूज कर रहे हो तो अच्छे तरीके का गेस्चर पोस्चर यूज करो, ताकि सामने वाले बंदे के दिमाग में आपकी जो इमेज है ना वो क्या बने, पॉजिटिव वाली बने, ठीक है, नेगेटिव वाली ना बने, पॉजिटिव वाली बने। उसके बाद मेंटेन ए स्माइल, आप हमेशा खुश रहो, मुस्कुराते रहो। सबसे जिंदगी में ना अगर कितने भी दुखी हो ना आप, थोड़ा मुस्कुराना सीखो। अगर आप मुस्कुराते हो ना, मुस्कुराते हो, उससे ना सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाती है ज्यादातर। थोड़ा मुस्कुरा करके प्रॉब्लम को फेस किया करो, वही बात यहाँ पर बोली है। जितना मर्जी आप ओवरलोड काम करते हो, कुछ भी करते हो, तो अगर सबसे ज्यादा बात यही है कि हमेशा आप हंसकर उस चीजों को फेस करो। करना तो आपको है यार, रोकर करो या हंसकर करो। यूजीसी नेट के लिए अगर आपको तैयारी करनी है ना, करनी सारी आपको है, चाहे अब रो लो चाहे हंस लो, ठीक है। डू करना है तो हंसकर कर करो, ठीक है, नहीं करना तो छोड़ दो, गिव अप कर दो अपना, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि maintain a good posture me you that confident. आप ऐसा पोस्चर बनाओ कि आप अच्छे से हो, आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आप कॉन्फिडेंस से उस चीज को पढ़ा रहे हो, ठीक है, बात कर रहे हो, पढ़ रहे हो, किसी दूसरे को पढ़ा रहे हो या किसी से बात कर रहे हो, कुछ भी काम हो सकता है। अब कौन सी चीजें आपने नहीं करनी, ठीक है। Hold hand is big note, कि बड़ी संख्या में आप ऐसा ना करो कि ज्यादा टाइम हाथ पकड़ के रखी रखो रखी रखो, ये तो एक पागलों वाली बात है ना। और उसके बाद कोई भी बातें आप एक दूसरे से कर रहे हो, दूसरे के दृश्य को देख करके, कोई भी दूसरे की सिचुएशन को देख करके, वो बोलते हैं ना कि दूसरों की मकान देखकर अपना घर मत, मतलब उखाड़ लेना, अपना घर मत तोड़ देना। वही बात यहाँ पर की गई है कि आप कितने भी काम करते हो तो उसके साथ एक तो आपने हाथ को पकड़ के नहीं रखना ज्यादा टाइम, अनऑथेंटिकल काम आपको बिल्कुल नहीं करने हैं, ठीक है। उसके बाद जो भी आप अपना सब्जेक्ट प्रेजेंट कर रहे हो उसके लिए आपके पास एक अच्छा आइडिया होना चाहिए। अगर अच्छा आइडिया नहीं है तो आप उसके ऊपर कोई भी काम मत करो। लुक डाउन, ठीक है, इधर उधर देखने की बजाय आप अपने काम के ऊपर ध्यान दो। कोई फालतू जो ऑडियंस है ना उसको जो भी आइडिया, अपना आइडिया बताओ। ऐसा ना हो कि आप यहाँ पर आकर इधर उधर की बातें करके चले जाओ और चैप्टर है जो आपका रह जाए। शेक your legs, ठीक है, आपकी जो लेग्स हैं उनको हिलाना नहीं चाहिए, ठीक है। कई बच्चों की आदत होती है या कई लोगों की आदत होती है, कहीं पर भी जाते हैं या तो पेन को ऐसे ऐसे करते रहते हैं हाथ में पकड़ करके, या अपनी टांगे हैं उनको हिलाते रहते हैं, डेस्क के ऊपर मारते रहते हैं। वो बातें आपको नहीं करनी है। फिर गेट विद ऑब्जेक्ट क्लिक पेन, ये देखो वही बात है ना, क्लिकिंग पेन को टिक टिक करते रहते हैं। Play with the paper, paper के साथ जहाज बना के इधर फेंक दिया, किसी की आंख में लगा, उसने बाद में आपको पीट दिया, तो ऐसे काम करने ही क्यों है, ठीक है, ऐसे काम करने ही क्यों है आपको, ठीक है, ऐसे काम आपको नहीं करने हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आगे, turn your back to the audience, if you do it you are simply bored to the ignoring your audience, ठीक है। आप अपने जो आपकी ऑडियंस है उसके, उसको अच्छे से देखो, ठीक है, उसको देखो उनके, और ऐसा ना हो कि अपनी पीठ करके बैठ जाओ, ठीक है, उनको अच्छा ना लगे। आप अपने फ्रेंड्स की तरह रहो उसके साथ, ठीक है। टर्न अप घूम के बैठ जाओगे, उसकी बेइज्जती वाला काम ही है ना। अगर कोई आपके सामने चल करके आपके पास आया तो आप आ, किसी डेस्क के ऊपर बैठे थे, ठीक है, चल करके आया, दूर हट के बैठ, भाई जानवर थोड़ी है, है तो बंदा ही ना। रोल योर आई, आप अपनी आई को ऐसे घुमाने लग जाते हो किसी भी बात को देख करके, रिस्पेक्ट नहीं करते हो, आपको पता ही है जैसे काम आप करते हो सारे, ठीक है। Hold object in front of your body and immediately create a bring between you are you and your audience, ठीक है। ऐसा मत खड़े हो कि अपने दोस्तों के साथ किसी भी तरीके का, मतलब जो स्टैंडिंग पोस्चर है वो भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। बस में आपको पता ही आजकल बस के अंदर भीड़ भड़ाका होता है, तो चिप करके खड़े जो होते हैं, फिर पीछे से थप्पड़ मारता कोई, ठीक है। ऐसा ना हो कि आप अपनी किताब है उसको किस तरीके से पकड़ के फोल्ड करके रख रहे हो, ठीक है। वो सारी बातें आपको करनी चाहिए बॉडी लैंग्वेज के अंदर, जो सारी की सारी ठीक होनी चाहिए, ठीक है। ये सात काम आपको करने नहीं चाहिए थे, ये सात काम आपको करने चाहिए थे। और मुस्कुराते रहें। आज की क्लास आपकी यहाँ तक है और कल आगे पढ़ेंगे जो थ्योरी वगैरह है या जो आगे वाले जो टाइप रह गए हैं, जो बेसिस बच चुके हैं, उनको पढ़ेंगे। यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है बता सकता है। और कल के लिए मैं फिर आपका तैयार कर देता हूँ आगे वाली पीडीएफ। यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो बता सकता है। और ये क्लास मैं यूट्यूब चैनल के ऊपर भी डाल दूंगा, ठीक है। और कल वाली क्लास है टाइप वाली वो भी डाल दूंगा, पर उसके बाद जो हमारे मॉडल्स आएंगे वो नहीं डालूंगा। उसके लिए आप ज्वाइन कर लेना जिसको ज्वाइन करना है, बहुत दिन हो गए हैं। तो thank you all friends, take care, bye bye, और मिलते हैं कल की क्लास के अंदर। और जल्दी से जल्दी आप प्रिपरेशन अपनी कर लो, और आपका एग्जाम आ चुका है। और मैंने कल बताया था, और फी की आज मैं बता दूंगा दोबारा आपको, ग्रुप्स के अंदर बता दूंगा फी। मतलब कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर बहुत ज्यादा फी है, तो मैंने सोचा कि उनको थोड़ा कम कर देंगे, थोड़ा रिलीफ दे देंगे कि दो महीने है ना उसके अकॉर्डिंग रख लेंगे कि फी का जो भी सिस्टम है, ठीक है। ज्यादा नहीं रखेंगे, कम रखेंगे अब, मतलब हाफ जैसा कर देंगे, क्योंकि दो दो महीने अगर देखा जाए तो थाउजेंड या उससे थोड़ा ऊपर रखेंगे। तो वो आपको बता दूंगा मैं paper 2 का आज इवनिंग को, पूछ लेना आप मैसेज करके भी पूछ लेना, इस क्लास के अंदर नहीं बताऊंगा मैं, ठीक है, इस क्लास के अंदर नहीं बताऊंगा, यहाँ मैसेज करके पूछ लेना आप। तो ठीक है, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। आज एक को, अ, अ, सुपर क्वेश्चन के ऊपर भी मैं वीडियो लेकर आऊंगा, उनको भी आप लोग देख लेना। तो तब तक के लिए thank you, अपनी स्टडी कर लें, जो भी करवाया उसको रिपीट कर लें और अपने नोट्स बना लें।